Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो गाइज आज हम रिवाइज करने वाले हैं आपका topic that is the deduction from the gross total income. So gross total income किसको बोलते हैं? जो फाइव हेड का इनकम होता है, salary, house property, business, capital gain, other sources, उसको बोलते हैं gross total income. Gross total income में से आप डिडक्शन लेस कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा नेट टैक्सेबल इनकम। तो सर ये डिडक्शन कौन कौन से है जो आज हम सीखने वाले हैं? तो चलिए अपन एक काम करते हैं, डिडक्शन सीखते हैं। इसमें दो चीजें ध्यान रखना। पहली चीज तो आपका डिडक्शन कभी भी आपके जीटीआई से ज्यादा नहीं हो सकता। जैसे मान लो कोई असेसी ऐसा है जिसका ग्रॉस टोटल इनकम है वो फाइव लाख है, तो गाइज उसमें से डिडक्शन मैक्सिमम फाइव लाख ही हो सकता है। मींस इन सिंपल वर्ड आपका ग्रॉस टोटल इनकम है उससे ज्यादा कभी भी डिडक्शन नहीं हो सकता। अगर डिडक्शन एक्सेस है तो क्या उसको कैरी फॉरवर्ड करके अगले साल सेट ऑफ कर सकते हैं? आंसर is no, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। और दूसरी चीज ध्यान रखना, जो डिडक्शन होता है ना वो आपको स्पेशल रेट्स की इनकम के सामने नहीं मिलता। मींस जो भी आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112 है जो शेयर मार्केट वाला होता है, या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो 20% वाला होता है, या short term capital gain triple one A वाला होता है, या फिर कोई भी स्पेशल रेट का इनकम है, जैसे आपका विनिंग का इनकम है, जो लॉटरी से विनिंग होती है that is the 30% से टैक्सेबल होता है, या फिर ऑनलाइन गेम से जो विनिंग होती है वो भी आपका 30% से टैक्सेबल होता है। तो क्या उसके सामने आप डिडक्शन ले सकते हैं? आंसर is no, उसके सामने आपको कोई भी डिडक्शन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। चलिए अपन एक काम करते हैं, डिडक्शन को दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। एक तो होता है तुम्हारा पेमेंट बेस्ड डिडक्शन और एक होता है तुम्हारा इनकम बेस्ड डिडक्शन। अब ये पेमेंट बेस्ड डिडक्शन क्या होता है कि जिसमें आप कुछ ना कुछ पेमेंट करते हो तो आप कुछ ना कुछ पेमेंट करोगे तो आपको डिडक्शन मिलेगा। और इनकम बेस्ड डिडक्शन क्या होता है कि आपकी जो इनकम होती है उस इनकम में से कुछ डिडक्शन मिलता है। जैसे आपने सुना होगा कि सेविंग बैंक का इंटरेस्ट है उस पर एटी टीटीए में टेन थाउजेंड तक का डिडक्शन मिलता है। तो interest on saving bank account, तो इंटरेस्ट आपकी इनकम है और इनकम जो होगी वो पहले अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगी, फिर उसका डिडक्शन मिलेगा, that is called your income based deduction. तो चलिए अपन एक काम करते हैं, पहले अपन एक काम करते हैं, सबसे पहले हम पेमेंट रिलेटेड डिडक्शन है उसकी बात करते हैं। और पेमेंट रिलेटेड डिडक्शन में सबसे पहला deduction that is the ATC का स्पेसिफाइड इन्वेस्टमेंट। ये बड़ा ही फेमस डिडक्शन है एटीसी। एटीसी में सर एक बात बताइए, सबसे पहले ये डिडक्शन किसको मिलेगा? गाइस ये डिडक्शन सिर्फ इंडिविजुअल एंड एचयूएफ को मिलता है। सर वो इंडिविजुअल एचयूएफ रेजिडेंट होना चाहिए? नहीं, रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट कोई भी हो उससे फर्क नहीं पड़ता। इंडिविजुअल एचयूएफ को एटीसी का डिडक्शन मिलेगा। इसमें मैक्सिमम डिडक्शन आपको वन लाख फिफ्टी थाउजेंड मिल सकता है। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि हमको स्पेसिफाइड इन्वेस्टमेंट, तो इन्वेस्टमेंट कहां कहां पे करना है? तो सबसे पहले आप एक काम करो, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ले लो ना। लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का प्रीमियम पे कर दो। लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी अगर आप एलआईसी से लेते हो या किसी भी इंश्योरेंस पॉलिसी इंश्योरेंस कंपनी से ले लीजिए, जैसे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल है या फिर आपका एचडीएफसी लाइफ है, आप किसी से भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो और उसका प्रीमियम पे करते हो तो आपका डिडक्शन यहां पे मिल जाएगा। लेकिन पॉलिसी किसके लिए लेनी है? अगर इंडिविजुअल असेसी है तो पॉलिसी खुद के लिए, स्पाउस के लिए या फिर चिल्ड्रन के लिए लेनी है।
एंड अगर मान लो एचयूएफ है तो एचयूएफ के केस में किसी भी मेंबर के लिए जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी एचयूएफ ले सकता है। एक और चीज समझना, यहां पे लिखा हुआ है असेसी जो है वो अगर इंडिविजुअल है तो खुद के लिए, स्पाउस के लिए, चिल्ड्रन के लिए, किसी के भी लिए हो, चिल्ड्रन मैरिड है अनमैरिड है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, चिल्ड्रन माइनर है नॉन माइनर है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अगर चिल्ड्रन के लिए लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं, उसका प्रीमियम पे करते हैं, आपको डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन इसमें एक चीज समझना, यहां पे एक लिमिट होती है प्रीमियम की, क्या प्रीमियम आपका लिमिट से ज्यादा नहीं होना चाहिए, अगर ज्यादा है तो एक्सेस वाले प्रीमियम का डिडक्शन नहीं मिलेगा। उसमें आपको यह देखना है कि पॉलिसी ली कब है। पॉलिसी अगर 1/4/2012 से पहले ली है तो जितना भी आप प्रीमियम पे करोगे and that is restricted to 20% of the policy value. Policy value का मतलब होता है सम एश्योर्ड, अगर कुछ होता है तो आपको कितना पैसा मिलेगा, that is called sum assured. So premium paid और 20% of policy value whichever is lower है उतना डिडक्शन मिलेगा। अगर पॉलिसी 1/4/2012 या उसके बाद में ली है तो यहां पे जितना आप प्रीमियम पे करोगे और 10% of policy value whichever is lower का डिडक्शन मिलेगा। एंड अगर आपने पॉलिसी 1/4/2013 या उसके बाद में ली है और वो हैंडीकैप्ड के लिए ली है या फिर कोई person suffering from the disability है उसके लिए ली है, स्पेसिफाइड डिजीज है उस पर्सन के लिए ली है, तो यहां पे लिमिट हो जाएगी प्रीमियम पेड और 15% of policy value whichever is lower. अब एक बात समझना, इसके बाद लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के बाद एक काम करो ना, पीपीएफ में पैसा डाल दो। अगर आप पब्लिक प्रोविडेंट फंड में पैसा डालते हो यहां पे डिडक्शन मिल जाएगा, लेकिन पब्लिक प्रोविडेंट फंड में पैसा किसके लिए डालना है, या इंडिविजुअल के केस में एसएससी खुद के लिए, स्पाउस के लिए या चिल्ड्रन के लिए, और एचयूएफ के केस में किसी भी मेंबर के लिए। अब एक चीज समझना, जो एम्प्लॉय अपना कंट्रीब्यूशन करता है, जो एम्प्लॉय का खुद का कंट्रीब्यूशन होता है एसपीएफ में, स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में या रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में या फिर अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में, उसका एम्प्लॉय यहां पे एटीसी में डिडक्शन ले सकता है। अगर आपको सैलरी याद रहेगा तो सैलरी में मैंने बताया था कि एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन अगर एसपीएफ में है, आरपीएफ में, अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में, तो वहां पे इग्नोर होता है एम्प्लॉय का खुद का कंट्रीब्यूशन, बट एम्प्लॉय इसका डिडक्शन है वो एटीसी में ले सकता है। या फिर आप एक काम करो ना, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में पैसा डाल दो, एनएससी में पैसा डाल दो। अगर आप एनएससी में इन्वेस्ट करेंगे तो यहां पे डिडक्शन मिलेगा। और एक और चीज समझना, एनएससी का तो जो इंटरेस्ट आता है ना, वो इंटरेस्ट पे भी डिडक्शन मिल जाता है। तो जैसे एनएससी में आपने इन्वेस्ट किया इस साल 1 लाख रुपए, तो 1 लाख का आपको एटीसी में डिडक्शन मिलेगा। अगले साल मान लो उस पर 8000 का आपको इंटरेस्ट मिला, तो इंटरेस्ट को पहले आप अदर सोर्सेज में टैक्सेबल कर दो और उस 8000 पे वापस से आप एटीसी में डिडक्शन ले लो, तो एनएससी का इंटरेस्ट है वो भी डिडक्टेबल होगा, होता है अंडर सेक्शन एटीसी। अब एक चीज समझना, अगर आपने कोई भी हाउस प्रॉपर्टी परचेस करने के लिए या कंस्ट्रक्ट करने के लिए कोई लोन लिया है और लोन आपने या तो बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या किसी ट्रस्ट से लिया है, तो ध्यान रखना, अगर आपने बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से कोई लोन लिया है किसके लिए, रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी को परचेस करने के लिए एंड कंस्ट्रक्ट करने के लिए, तो उसका जो इंटरेस्ट का रीपेमेंट होता है ना, इंटरेस्ट अगर आप पे करते हो उसका डिडक्शन तो आपको 24 हाउस प्रॉपर्टी में मिल जाता है, लेकिन प्रिंसिपल का डिडक्शन है वो आप एटीसी में ले सकते हो, तो प्रिंसिपल का डिडक्शन है वो आपको यहां पे मिल जाएगा। या फिर आप एक काम करो ना, टैक्स सेवर एफडी में इन्वेस्ट कर दो। टैक्स सेवर एफडी का मतलब होता है कि किसी भी बैंक के साथ में या फिर पोस्ट ऑफिस के साथ में फाइव इयर्स या उससे ज्यादा की एफडी होती है, उसको हम टैक्स सेवर एफडी बोलते हैं। उसमें अगर आप इन्वेस्ट करोगे आपको डिडक्शन मिल जाएगा। या फिर आप एक काम करो, अपने बच्चों का ट्यूशन फीस पे कर दो, लेकिन मैक्सिमम यहां पे टू बच्चों का ट्यूशन फीस है उसका डिडक्शन मिलेगा और उनका फुल टाइम एजुकेशन होना चाहिए इंडिया में। तो अगर दो बच्चों का एजुकेशन फीस के लिए जो ट्यूशन फीस पे करते हैं और उनका एजुकेशन इंडिया में हो रहा है तो ट्यूशन फीस का डिडक्शन यहां पे पेरेंट्स ले सकते हैं। या फिर नाबार्ड के बॉन्ड्स खरीद लो, या सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में आप पैसा डाल दो, या फिर कोई नोटिफाइड यूनिट्स होती है यूलिप की, यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस पॉलिसी की, उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर म्यूचुअल फंड यूटीआई की कुछ नोटिफाइड यूनिट्स है उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर notified pension scheme of UTI mutual fund है उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। या फिर आप एक काम करो ना, समृद्धि जो क्या बोलते हैं सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम में पैसा डाल दो। तो जो छोटी बच्चियां रहती है उनके नाम पे सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम पेरेंट्स खोल सकते हैं। तो पेरेंट्स ने अगर उनके नाम पे सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम खोला तो उसमें जितना भी पैसा डालेंगे उसका डिडक्शन एटीसी में मिलेगा। और एक और चीज समझना, सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम पे जो इंटरेस्ट मिलता है, आई थिंक 8.2% इंटरेस्ट मिलता है हर साल, वो भी पूरा एग्जेम्प्ट है, उस पर भी कोई भी टैक्स नहीं लगता। और जब आप उसमें इन्वेस्ट करते हो तो आपको एटीसी में डिडक्शन मिल जाता है। अब एक और चीज समझना, जब भी आप कोई हाउस प्रॉपर्टी एक्वायर करते हो उस पर जो स्टैम्प ड्यूटी पे करते हो रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, एज वेल एज द जो रजिस्ट्रेशन फीस पे करते हो उसका डिडक्शन आप एटीसी में ले सकते हो। एक और पॉइंट यह बोलता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है और सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय ने अगर specified account of the pension scheme referred under section 80CCD में जो टायर टू में अगर उसने इन्वेस्टमेंट किया तो उसका डिडक्शन एटीसी में मिलेगा। अब एक बात समझना, एटीसीसीडी क्या होता है अभी अपन पढ़ेंगे। एटीसीसीडी न्यू पेंशन स्कीम होता है। तो न्यू पेंशन स्कीम में क्या होता है, एक तो होता है टायर वन और एक होता है टायर टू। तो टायर वन में अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट करेंगे उसका एटीसीसीडी वन में डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है और उसने जो भी तुम्हारा न्यू पेंशन स्कीम है उसके टायर टू में अगर इन्वेस्टमेंट किया तो उसका डिडक्शन यहां पे एटीसी में मिल जाएगा। उसके बाद अगर नेशनल हाउसिंग बैंक है उसका कोई tax saving term deposit scheme में पैसा डालेंगे तो एटीसी में डिडक्शन मिल जाएगा। तो गाइज यहां पे कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट है जहां पे अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो एटीसी में डिडक्शन मिलेगा इंडिविजुअल एचयूएफ को, और मैक्सिमम लिमिट है वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन आती है eighty triple C. Eighty triple C क्या बोलती है कि एलआईसी या किसी और इंश्योरेंस कंपनी का अगर पेंशन स्कीम लेते हैं। अब एक बात बताओ, यहां ऊपर भी तो पेंशन स्कीम कवर हो रहा था, लेकिन ऊपर जो पेंशन स्कीम था ना वो सिर्फ यूटीआई म्यूचुअल फंड का था। तो यूटीआई म्यूचुअल फंड के पेंशन स्कीम में पैसा डाला तो एटीसी में डिडक्शन लो, लेकिन अगर एलआईसी या किसी और इंश्योरेंस कंपनी के पेंशन स्कीम में पैसा डाला तो एटी ट्रिपल सी में डिडक्शन मिलेगा। पेंशन किसको चाहिए? सिर्फ इंडिविजुअल को चाहिए, तो यहां पे डिडक्शन सिर्फ इंडिविजुअल को मिलेगा। And guys maximum deduction eighty triple C में आपको वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मिल जाएगा। चलिए उसके बाद एक सेक्शन आती है 80CCD, that is very interesting section.
एटीसीसीडी क्या बोलती है कि अगर आप कंट्रीब्यूशन करते हो सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशन स्कीम में या नेशनल पेंशन स्कीम में, या जिसको न्यू पेंशन स्कीम भी बोलते हैं, या जिसको pension scheme notified under section 80 CCD भी बोलते हैं, या जिसको अटल पेंशन योजना भी आप बोल सकते हो। तो मैंने क्या बोला कि यहाँ पे इसका नाम क्या होता है एटीसीसीडी में, न्यू पेंशन स्कीम बोलो, national scheme, national, uh, pension scheme बोलो, सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशन स्कीम बोलो, अटल पेंशन योजना बोलो, एक ही बात है। अब एक बात समझना, इसमें अगर आप कोई भी कंट्रीब्यूशन करते हो तो आपको डिडक्शन कैसे मिलेगा। तो देखिए सबसे पहले अपन एम्प्लॉय की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? एम्प्लॉय की। एम्प्लॉय मतलब कोई भी बंदा कहीं पे जॉब कर रहा है, दैट इज कॉल्ड एम्प्लॉय। अगर सैलरी एम्प्लॉय जो होता है वो अगर खुद का जो कंट्रीब्यूशन करता है नेशनल पेंशन स्कीम में, तो एम्प्लॉय को डिडक्शन मिलेगा अंडर सेक्शन 80 सीसीडी, और डिडक्शन कितना मिलेगा पता है? जितना एम्प्लॉय ने कंट्रीब्यूशन किया और 10% of salary whichever is lower. But salary में लेना है basic salary plus DA in terms. DA in terms means ऐसा डीए जो रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए काम आने वाला है। तो देखो सबसे पहले हम 80 सीसीडी पढ़ रहे हैं, यहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशन स्कीम की बात हो रही है, जिसको new pension scheme, national pension scheme भी बोलते हैं, आप एनपीएस बोलेंगे, तो मैं इसको बार-बार एनपीएस बोलूंगा, एनपीएस। अब एक बात समझना, एनपीएस पेंशन किसको चाहिए? सिर्फ इंडिविजुअल को चाहिए, तो ये डिडक्शन भी सिर्फ इंडिविजुअल को मिलेगा। एटीसीसीडी 1 क्या बोलती है कि अगर कोई भी एम्प्लॉय है और एम्प्लॉय ने एनपीएस में पैसा डाला तो जितना एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है और 10% of salary whichever is lower है उतने का डिडक्शन मिल जाएगा। अब एक चीज समझना, यहां ये तो बात हो गई एम्प्लॉय की। अब एक बात समझना, उस एम्प्लॉय का अगर एम्प्लॉयर कोई कंट्रीब्यूशन करता है, क्योंकि एम्प्लॉय एनपीएस में पैसा डालेगा उसके लिए एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूशन करेगा, तो एम्प्लॉयर जो कंट्रीब्यूशन करेगा वो पहले टैक्सेबल कर दो आप सैलरी हेड में, पहले आप सीधा उसको सैलरी हेड में एज अ परक्यूजिट टैक्सेबल कर दो और उसके बाद एम्प्लॉय उसका डिडक्शन लेगा अंडर सेक्शन 80 सीसीडी 2 में। और 80 सीसीडी 2 में कितना डिडक्शन मिलेगा पता है? जितना एम्प्लॉयर ने एनपीएस में कंट्रीब्यूशन किया and 10% of salary whichever is lower. लेकिन central government employee, state government employee के लिए यहां पे 10% की जगह आप 14% ले सकते हैं। तो देखिए पहली बात अपन बात कर रहे हैं एम्प्लॉय की। अगर एम्प्लॉय खुद का कंट्रीब्यूशन एनपीएस में करता है तो एम्प्लॉय का ओन कंट्रीब्यूशन और 10% of salary whichever is lower का डिडक्शन मिलेगा 80 सीसीडी 1 में। जो एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया पहले उसको सैलरी हेड में टैक्सेबल कर दो, उसके बाद एम्प्लॉय को डिडक्शन मिलेगा अंडर सेक्शन 80 सीसीडी 2। और 80 सीसीडी 2 में डिडक्शन कितना मिलेगा? जितना एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया और 10% of salary whichever is lower. लेकिन एम्प्लॉय अगर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है तो 10% की जगह आपको 14% लेना है। अब एक और चीज समझना, ये तो बात हो गई एम्प्लॉय के लिए 80 सीसीडी 1 एंड 80 सीसीडी 2 का। अब एक चीज समझना, अगर कोई बंदा सेल्फ इंडिविजुअल है, मैं सेल्फ एम्प्लॉयड है, जैसे मैं, मैं एक बिजनेसमैन हूं करके, ठीक है, मैं सैलरी एम्प्लॉय नहीं हूं, तो क्या मैं भी एनपीएस में पैसा डाल सकता हूं? आंसर इज यस, मैं भी डाल सकता हूं। मुझे डिडक्शन मिलेगा 80 सीसीडी 1 में। कितना डिडक्शन मिलेगा? जितना मैंने कंट्रीब्यूशन किया और 20% of the gross total income whichever is lower, 20% of the gross total income and जितना मैंने कंट्रीब्यूशन किया विच एवर इज लोअर है उतना डिडक्शन मुझे 80 सीसीडी 1 में मिलेगा, मुझे 80 सीसीडी 2 में नहीं मिलेगा। अब एक और चीज समझना, एक सेक्शन होती है that is the eighty CCD one B. Eighty CCD one B क्या बोलती है कि जैसे देखो जो एम्प्लॉय है वो एम्प्लॉय या फिर अदर इंडिविजुअल अगर एटी सीसीडी वन में जो डिडक्शन ले रहे हैं वो अगर उधर पूरा डिडक्शन नहीं ले पाए तो वो एटी सीसीडी वन बी में फिफ्टी थाउजेंड तक का डिडक्शन ले सकते हैं ओन कंट्रीब्यूशन पे। मैंने क्या बोला, देखो सैलरी एम्प्लॉय या अदर इंडिविजुअल अगर एटी सीसीडी वन में पूरा डिडक्शन नहीं लेना चाहते या नहीं ले पाए तो वो एटी सीसीडी वन बी में फिफ्टी थाउजेंड तक का डिडक्शन ले सकते हैं। एक एग्जांपल लेता हूं, मान लो मैंने खुद ने कंट्रीब्यूशन किया यहां पे वन लाख फोर्टी थाउजेंड का, फॉर एन एग्जांपल मैंने वन लाख फोर्टी थाउजेंड का कंट्रीब्यूशन किया एंड गाइस मेरा जीटीआई का ट्वेंटी परसेंट मान लो वन लाख आया, तो मुझे डिडक्शन कितना मिलेगा, यहाँ एटी सीसीडी वन में वन लाख मिला, लेकिन मैंने एक्सेस कंट्रीब्यूशन फोर्टी थाउजेंड का तो एक्सेस कंट्रीब्यूशन है, तो फोर्टी थाउजेंड का डिडक्शन मैं एटी सीसीडी वन बी में ले सकता हूं। बट क्या मैं ऐसा कर सकता हूं कि eighty CCD B one B, eighty CCD one B पहले ले लूं फिफ्टी थाउजेंड और बाकी वाला नाइंटी थाउजेंड मैं यहां पे लूं एटी सीसीडी वन में, क्या वैसा कर सकता हूं? आंसर is yes, मैं वैसा भी कर सकता हूं और प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा ही करना चाहिए। वापस बोल रहा हूं, मेरा कंट्रीब्यूशन वन फोर्टी था, मान लो one lakh forty thousand was my contribution and guys suppose one lakh is the twenty percent of GTI, तो मुझे डिडक्शन वन लाख मिलेगा यहाँ पे। अब एक बात बताओ, क्या फोर्टी थाउजेंड का डिडक्शन नहीं मिला वो एटी सीसीडी वन बी में ले सकता हूं? आंसर is yes, ले सकता हूं। तो वन लाख उधर लिया, फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे लिया, टोटल वन लाख फोर्टी थाउजेंड। क्या मैं ऐसा कर सकता हूं कि एटी सीसीडी वन बी पहले ले लूं फिफ्टी थाउजेंड और बाकी का नाइनटी थाउजेंड वन में लूं, ऐसा कर सकता हूं? आंसर is yes, मैं ऐसा भी कर सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए उसके बाद एक और चीज समझना, जब भी आप अगर एनपीएस का अकाउंट क्लोज कर देते हैं, आपका जो एनपीएस का अकाउंट है वो एनपीएस का अकाउंट अगर आप क्लोज कर देते हैं तो उस पर्टिकुलर केस में जो भी पैसा आपको मिलेगा वो सिक्सटी परसेंट पैसा आपका एग्जेम्प्ट है, फोर्टी परसेंट टैक्सेबल है। तो एनपीएस का मेरा अकाउंट था, मैंने बंद कर दिया, जो भी पैसा मिलेगा उसमें से फोर्टी परसेंट टैक्सेबल है और सिक्सटी परसेंट एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन अगर किसी भी पर्सन के डेथ पे उसके लीगल हेयर को एनपीएस से पैसा मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट है। अगर किसी की डेथ हो गई और उसके लीगल हेयर को पैसा मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट है। एक और चीज समझना, अगर recognise provident fund and superannuation fund में जो पैसा पड़ा था अगर मैं एनपीएस में ट्रांसफर करा देता हूं तो उस पर कोई भी टैक्स ट्रीटमेंट नहीं है, वो पूरा ही एग्जेम्प्ट है। एक और चीज समझना, एम्प्लॉय के लिए ऑप्शन है कि एम्प्लॉय चाहे तो पार्शियल विड्रॉ भी कर सकता है, पूरा अकाउंट बंद कराने की जरूरत नहीं, अगर उसको चाहिए तो पार्शियल विड्रॉ कर सकता है। अगर एम्प्लॉय पार्शियल विड्रॉ करता है तो उसके लिए जितना उसने कंट्रीब्यूशन किया था उसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट तक जो भी विड्रॉ करेगा वो एग्जेम्प्ट है। जैसे मान लो एम्प्लॉय ने कंट्रीब्यूशन किया था टेन लाख का, तो टेन लाख में से टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक वो टैक्स फ्री है, वो विड्रॉ कर सकता है, वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, एटीसी जो था, एटीसी का लिमिट कितना था आपका one lakh fifty thousand, eighty triple C का लिमिट कितना था one lakh fifty thousand, eighty CCD में तो कोई लिमिट ही नहीं है। अब एक चीज समझना, एक सेक्शन टांग अड़ाती है that is the eighty CCE. Eighty CCE क्या बोलती है पता है कि एटीसी वाली section, eighty triple C and eighty CCD subsection one, ये तीनों मिला के कभी भी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा डिडक्शन नहीं हो सकता। क्या बोला? एटीसी, Eighty triple C and eighty C C D one, eighty C C D one, ये जो एटी सी सी डी वन है वो, ये तीनों मिला के कभी भी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा नहीं हो सकता। अब एक चीज समझना, यहां पे एटी सी सी ई की लिमिट में ध्यान रखना, ये eighty C C D one भी नहीं आता है, as well as eighty C C D two भी नहीं आता। तो eighty C C D one B and eighty C C D two है, ये नहीं आता वन लाख फिफ्टी थाउजेंड वाली लिमिट में, बट ये एटी सी सी डी वन है वो आएगा। You got my point और not? Yes. चलिए नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, एटी सी सी एच, ये इसी साल से आई है। ये सेक्शन क्या बोलती है कि जो भी हमारे अग्निपथ स्कीम आई है इंडिया में, पता है, और अग्निपथ में जो अग्निवीर बनाए जा रहे हैं अभी, और मिलिट्री में कुछ टाइम तक वो रहेंगे, that is called Agniveer. अब एक बात समझना, अग्निपथ स्कीम में जो अग्निवीर रहेगा उसको चार साल का उसका जॉब रहेगा, उसके बाद में उसको रिटायर कर दिया जाएगा। अब उसके लिए क्या हो रहा है कि गवर्नमेंट भी उसके लिए कुछ कंट्रीब्यूशन कर रही है और वो अग्निवीर खुद भी उसमें कुछ कंट्रीब्यूशन कर रहा है, और उसके लिए उन्होंने अग्निवीर कॉर्पस फंड बनाया है। अब एक चीज समझना, जो एम्प्लॉय खुद कंट्रीब्यूशन करेगा उसमें, उस फंड में, अग्निवीर कॉर्पस फंड में, उसका डिडक्शन उसको एटी सी सी एच एच में हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। एटी सी सी एच वन में, एटी सी सी एच वन में हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा उसके खुद के कंट्रीब्यूशन का। और जो गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन कर रही है, पहले वो सैलरी में टैक्सेबल होगा और उसके बाद उसका भी हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा अंडर सेक्शन एटी सी सी एच टू में। तो एटी सी सी एच टू में हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा। अब उसके बाद में अगर असेसी को या उसके नॉमिनी को उससे जो पैसा लास्ट में मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट है। जो भी तुम्हारा अग्निवीर कॉर्पस फंड रहेगा उससे जो पैसा लास्ट में मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो देखिए मैंने क्या बोला, एटी सी सी एच, एटी सी सी एच क्या बोलता है, this is for the Agnipath scheme में जो अग्निवीर है उनके लिए एक अग्निवीर कॉर्पस फंड बनाया गया। जो एम्प्लॉय है, जो अग्निवीर है करके, ठीक है, वो खुद का कंट्रीब्यूशन जो करेगा उस पर डिडक्शन मिलेगा hundred percent under section eighty C C H sub section one. जो गवर्नमेंट ने कंट्रीब्यूशन किया, एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया, पहले वो सैलरी में टैक्सेबल कर दो और फिर उसका डिडक्शन ले लीजिए eighty C C H sub section two में। गाइस हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा। एंड गाइस इस फंड से जो भी पैसा बाद में मिलेगा वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। चलिए नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, एटी डी। डी का मतलब दवा दारू ना कराना पड़े, तो दवा दारू ना कराना पड़े उसके लिए आप एक काम करो, हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर दीजिए। तो मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम का अगर आप पेमेंट करते हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम में पैसा डालते हैं या प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप करवाते हैं या मेडिकल ट्रीटमेंट कराते हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट सीनियर सिटीजन के लिए होना चाहिए, अभी मैं समझाऊंगा। तो देखो, अगर आप मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम में पैसा डालते हैं, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए खर्चा करते हैं या मेडिकल ट्रीटमेंट करते हैं, तो आपको डिडक्शन एटी डी में मिलेगा। एटी डी में डिडक्शन इंडिविजुअल एचयूएफ को मिल सकता है। इंडिविजुअल को किसके लिए करना है ये सब, तो इंडिविजुअल जो है वो करेगा किसके लिए, या तो खुद के लिए या स्पाउस के लिए या पेरेंट्स के लिए एंड डिपेंडेंट चिल्ड्रन। ध्यान रखना यहां पे चिल्ड्रन के सामने वर्ड डिपेंडेंट यूज हुआ है। इस सेक्शन में चिल्ड्रन के सामने जो वर्ड है वो डिपेंडेंट वर्ड यूज हुआ है, डिपेंडेंट चिल्ड्रन। तो देखो अगर कोई इंडिविजुअल है उसको हेल्थ इंश्योरेंस किसके लिए कराना है, या तो मैं जैसे मैं हूं तो मेरे खुद के लिए, मेरी स्पाउस के लिए, मेरे चिल्ड्रन के लिए एंड मेरे पेरेंट्स के लिए मैं हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह करा सकता हूं। अगर मैं एचयूएफ की बात करूंगा तो किसी भी मेंबर के लिए। अब एक और चीज समझना, इस सेक्शन में क्या होता है कि जो भी आप इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम में पैसा डालते हो या मेडिकल ट्रीटमेंट वगैरह कराते हो, उसका पेमेंट जो है वो any mode other than cash करना है। Any mode other than cash. एक चीज ध्यान रखना, जहां पे भी any mode other than cash लिखा हुआ है ना, तो यहां पे बियरर चेक से किया तो क्या चलेगा? चलेगा। क्रॉस चेक से किया तो क्या चलेगा? चलेगा। तो बियरर चेक से किया तो चलेगा, क्रॉस चेक से किया तो चलेगा, अकाउंट पे चेक से किया तो चलेगा, आपने किसी से भी किया, कैश को छोड़ के बाकी किसी भी मोड से किया तो चलेगा। तो इस सेक्शन में यह बोला हुआ है कि medical insurance premium, central government health scheme and medical treatment का जो खर्चा करोगे वो any mode other than cash होना चाहिए। लेकिन गाइस प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए आप कैश में खर्चा कर सकते हो, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए आप कैश में खर्चा कर सकते हो, लेकिन यहां इस सेक्शन में डिडक्शन कितना मिलेगा? तो देखो सबसे पहले मैं मेरी बात कर रहा हूं, मेरा एग्जांपल लूंगा, मेरा खुद का, मेरी स्पाउस का एंड मेरे डिपेंडेंट चिल्ड्रन का, इन तीनों का मिला के, मेरा खुद का, मेरी स्पाउस का एंड मेरे डिपेंडेंट चिल्ड्रन का, हम तीनों का मिला के मैक्सिमम डिडक्शन मैं 25,000 का ले सकता हूं। मैक्सिमम डिडक्शन मैं 25,000 का ले सकता हूं। लेकिन मान लो मेरे और मेरे स्पाउस में से कोई भी सीनियर सिटीजन है और उसके लिए अगर हेल्थ इंश्योरेंस लिया है तो ये लिमिट 25,000 से इंक्रीज हो जाएगी और मुझे मैक्सिमम डिडक्शन 50,000 हमारा मिल जाएगा। तो देखो नॉर्मली क्या, मेरा, मेरी स्पाउस का एंड डिपेंडेंट चिल्ड्रन का, तीनों का मिला के मैक्सिमम 25,000, बट हम में से कोई सीनियर सिटीजन है तो लिमिट 25,000 से एनहांस हो जाएगी और टोटल 50,000 का डिडक्शन मिल जाएगा। अब एक बात समझना, मैं मेरे पेरेंट्स के लिए अगर हेल्थ इंश्योरेंस कराता हूं तो उसके लिए, उनके लिए मुझे एक्स्ट्रा डिडक्शन मिलेगा। पेरेंट्स में मदर और फादर आ जाएंगे। अब एक बात समझना, पेरेंट्स के लिए मुझे 25,000 का अलग से लिमिट मिलेगा, लेकिन पेरेंट्स में से कोई सीनियर सिटीजन है उनके लिए अगर मैं हेल्थ इंश्योरेंस करा रहा हूं तो वहां पे 25,000 से लिमिट बढ़ जाएगा और बेटा 50,000 टोटल लिमिट हो जाएगा। तो देखो वापस बोल रहा हूं, मेरे खुद के लिए, मेरी स्पाउस के लिए, मेरे डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए मैक्सिमम 25,000, हम में से कोई सीनियर सिटीजन है तो 50,000, मेरे पेरेंट्स के लिए अलग से 25,000 और उनमें से कोई सीनियर सिटीजन है तो 50,000। अब एक चीज समझना, यहां पे लॉ ये बोलता है कि अगर कोई भी सीनियर सिटीजन ऐसा है जिसके नाम पे हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं है, कोई ऐसा सीनियर सिटीजन है जिसके नाम पे हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम नहीं पे होता है, हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं है, तो उसके लिए आप मेडिकल ट्रीटमेंट करा सकते हो और मेडिकल ट्रीटमेंट का डिडक्शन यहां पे ले सकते हो। जैसे मान लो मेरे पापा है, पापा के नाम पे हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है, तो मैं उनके लिए मेडिकल ट्रीटमेंट का डिडक्शन मैं एटीडी में ले सकता हूं। लेकिन एक चीज ध्यान रखना कि यहां पे उसमें मैक्सिमम 50,000 का मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए डिडक्शन ले सकते हो, लेकिन क्या 50,000 एडिशनल मिलेगा पेरेंट्स के लिए फिर मुझे, या ओवरऑल पेरेंट्स के लिए जो लिमिट 50,000 की रहेगी वो उसी में आएगा? राइट आंसर है जो ओवरऑल लिमिट पेरेंट्स के लिए 50,000 की रहेगी वो उसी में आएगा, ये एडिशनल नहीं है। जैसे फॉर एन एग्जांपल मेरी मम्मी के लिए हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी है, पापा के लिए हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं है और दोनों सीनियर सिटीजन है। मम्मी के लिए मैंने 30,000 का प्रीमियम पे किया और पापा के लिए मैंने 40,000 का मेडिकल ट्रीटमेंट कराया, तो टोटल कितना हुआ 70,000। मुझे डिडक्शन कितना मिलेगा? मैक्सिमम 50,000 का डिडक्शन मिल जाएगा। एचयूएफ है, एचयूएफ मेंबर के लिए 25,000, बट जिस मेंबर के लिए हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी ले रहे हैं अगर वो सीनियर सिटीजन है तो ये लिमिट 25,000 से बढ़ जाएगी। एक और चीज समझना गाइस, यहां पे प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप है ना, उस पर मैक्सिमम खर्चा 5,000 का ही कर सकते हो। पहली चीज तो प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप पे खर्चा सिर्फ इंडिविजुअल कर सकता है और वो भी मैक्सिमम 5000 का ही कर सकते हो। और एक और चीज समझना, ये 5000 जो है क्या ये एडिशनल लिमिट है? भाई यहां पे जो 25,000, 25,000 और जो 50,000 की लिमिट है क्या उससे एक्स्ट्रा 5000 मिलेगा? ना बाबा ना, ये जितनी भी लिमिट दे रखी है ना इसमें ऑलरेडी वो इंक्लूडेड है 5000। और एक और चीज समझना, ये 5000 ऐसा नहीं है कि मेरे स्पाउस चिल्ड्रन के लिए 5000 एंड पेरेंट्स के लिए वापस 5000, ना बाबा ना, मेरा स्पाउस चिल्ड्रन एंड पेरेंट्स सबका मिला के प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए आप मैक्सिमम 5000 का डिडक्शन है वो ले सकते हो। एक और चीज समझना, बहुत बार क्या होता है अगर आप कोई भी ऐसी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो जिसका मल्टीपल ईयर के लिए है, मल्टीपल ईयर के लिए आजकल ये ऑप्शन है कि पांच साल तक आप पांच साल के लिए आप हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हो, तो उसका डिडक्शन कैसे मिलेगा? उसका फाइव ईयर में डिडक्शन मिलेगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर आपने in between the year policy ले ली तो आपको ध्यान रखना है कि जितने ईयर में वो पॉलिसी है उतने ईयर में आपको डिडक्शन है वो प्रोपोर्शनेट मिल जाएगा। जैसे मैंने यहां पे एक एग्जांपल दे रखा है और उस एग्जांपल में मैंने फाइव ईयर के लिए पॉलिसी ली है, वो फर्स्ट इलेवन टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को ली है। तो ये पॉलिसी मैच्योर कब होगी? थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2028 तक। तो आप यहां पे अगर प्रीवियस ईयर देखोगे तो टोटल सिक्स प्रीवियस ईयर हो जाएंगे और यहां पे आपको सिक्स इंस्टॉलमेंट में डिडक्शन मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, एटीडीडी। एटीडीडी क्या बोलती है पता है कि अगर मान लो आपका कोई एचडीआर है, एचडीआर का मतलब हैंडीकैप डिपेंडेंट रिलेटिव। अगर आपका कोई हैंडीकैप डिपेंडेंट रिलेटिव है जिसको आप एचडीआर बोलोगे, अगर आपका कोई एचडीआर है और एचडीआर जो है उसके लिए आप या तो ट्रीटमेंट करा रहे हो या उसके लिए मेंटेनेंस के लिए कुछ पैसा आप इंश्योरेंस कंपनी वगैरह में कहीं पे जमा करा रहे हो। देखो ये सेक्शन, पहली चीज तो ये सेक्शन सिर्फ रेजिडेंट इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए है। एटीडी जो थी ना वहां सिर्फ इंडिविजुअल एचयूएफ लिखा था, लेकिन यहां पे लिखा हुआ है रेजिडेंट इंडिविजुअल एंड एचयूएफ। आपको करना क्या है कि अगर आपका कोई हैंडीकैप डिपेंडेंट रिलेटिव है, एचडीआर है, अब आप बोलोगे रिलेटिव में कौन आएगा? आपके नियर एंड डियर। इंडिविजुअल के लिए रिलेटिव कौन होता है? Spouse, mother father, brother sister and children. तो spouse, children, mother father, brother sister and वो आप पे अगर डिपेंडेंट है, वो आप पे क्या है? डिपेंडेंट है। एचयूएफ के लिए any dependent member of the HUF, और वो क्या है? हैंडीकैप्ड है। और आप क्या कर रहे हो, या तो उसके मेंटेनेंस के लिए कुछ खर्चा कर रहे हो या उसका कोई ट्रीटमेंट करा रहे हो, उसके नाम पे मान लो कहीं एलआईसी वेलआईसी में कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो आपको डिडक्शन यहां पे एटीडी में मिल जाएगा। लेकिन गाइस यहां एटीडी में डिडक्शन कितना मिलेगा? यहां पे फ्लैट डिडक्शन है।
अगर वो सीवियर, पहली नॉर्मल डिसेबिलिटी है तो उस केस में 75,000 का, एंड अगर सीवियर डिसेबिलिटी है जिसमें 80% और मोर की डिसेबिलिटी है तो वहां पे आपको 1,25,000 का डिडक्शन है वो मिल जाएगा। इसमें आपने खर्चा कितना किया वो इररिलेवेंट है। खर्चा मान लो आपने 5 रुपया किया तो भी आपको डिडक्शन यहां पे 75,000 या 1,25,000 का मिल जाएगा। एंड यहां पे गाइस वापस मैं बोल रहा हूं कि यहां पे आपने एक्चुअल खर्चा कितना किया उससे कोई मतलब नहीं है। आपने एक्चुअल खर्चा 10 रुपए का किया तो भी आपको डिडक्शन 75,000 या 1,25,000 का मिल जाएगा। तो एटीडीडी क्या होता है, आपका डिपेंडेंट जो है वो डिसेबल, ऐसा याद रखो, डीडी मतलब डिपेंडेंट डिसेबल है, ठीक है। तो डिपेंडेंट डिसेबल है मींस एचडीआर है, हैंडीकैप डिपेंडेंट रिलेटिव है, उसके ट्रीटमेंट के लिए कोई खर्चा करते हो, उसके मेंटेनेंस के लिए वगैरह आप कोई खर्चा करते हो, आपको फ्लैट डिडक्शन मिलेगा 75,000 का या 1,25,000 का। अब एक और चीज समझना, नेक्स्ट सेक्शन आती है एटीडीडीबी। एटीडीडीबी का मतलब होता है दिल दहला देने वाली बीमारियां, या जिसको आप डरावनी डरावनी बीमारियां बोल सकते हो। तो दिल दहला देने वाली बीमारियां, ये डिडक्शन मिलेगा, ये भी रेजिडेंट इंडिविजुअल एचयूएफ को। अब एक बात समझना, किसी भी पर्सन को कोई स्पेसिफाइड डिजीज हो जाती है, दिल दहला देने वाली बीमारी हो जाती है, और वो किसको होनी चाहिए, या तो खुद असेसी को हो गई या फिर डिपेंडेंट रिलेटिव को ही। डिपेंडेंट रिलेटिव में वही spouse, children, mother, father, brother, sister. अगर दिल दहला देने वाली बीमारी हो गई, कोई ऐसी बीमारी हो गई जैसे कैंसर वगैरह, एंड उसका क्या हो रहा है, ट्रीटमेंट हो रहा है, तो ट्रीटमेंट पे आप जो भी खर्चा करोगे यहां पे डिडक्शन कैसे मिलेगा, देखो जितना आपने एक्चुअल खर्चा किया ट्रीटमेंट का वो ले लो, एंड गाइस 40,000 और 1 लाख जो है वो लेना है। इन दोनों में से आपको क्या करना है, which ever is lower लेना है। 40,000 नॉर्मल केस में, लेकिन पेशेंट अगर सीनियर सिटीजन है तो आप यहां पे 1 लाख लोगे। तो देखो जितना खर्चा किया एंड उसको कंपेयर करोगे 40,000 या 1 लाख से, whichever is lower, whichever is lower. जैसे मान लो फॉर एन एग्जांपल मेरे रिलेटिव को कहीं पे स्पेसिफाइड डिजीज हो गई या मुझे हो गई, तो मैंने क्या किया, मैंने उस पर खर्चा किया 70,000 का, तो 70,000 का है वो एक्चुअल एक्सपेंडिचर हुआ, और मान लो वो सीनियर सिटीजन नहीं है तो 40,000, तो lower comes to the 40,000, deduction 40,000 का मिलेगा। अब एक बात समझना, अगर हमने कोई इंश्योरेंस कराया था और इंश्योरेंस का कोई भी हमको पैसा मिला तो वो भी लेस हो जाएगा। मान लो इंश्योरेंस से हमको 15,000 मिल गया तो 15,000 इंश्योरेंस से मिल गया, तो बाकी कितना बचा 25,000, तो 25,000 का डिडक्शन है वो हमको मिल जाएगा। तो देखिए बेटा मैं आपको बताऊं, एटीडी वाली सीरीज में मैंने जो बताया, एटीडी में तीन सेक्शन है, एटीडी, एटीडीडी, एटीडीडीबी। एटीडी जो है वो हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह से रिलेटेड है। एटीडीडी क्या है, डिसेबल्ड डिपेंडेंट है आपका, और एटीडीडीबी क्या है, दिल दहला देने वाली बीमारी है। अब एक चीज समझना, एक चीज मैं जो बोल रहा हूं ना वो ध्यान रखना गाइस, एटीडी वाली सीरीज ही ऐसी है जिसमें डिपेंडेंट वर्ड यूज हुआ है, बाकी कहीं पे भी डिपेंडेंट वर्ड यूज नहीं होता। बाकी पूरे डिडक्शन टॉपिक में कहीं पे भी डिपेंडेंट वर्ड यूज नहीं होगा। डिपेंडेंट वर्ड सिर्फ तीन ही सेक्शन में यूज होता है, एटीडी में, एटीडीडी में और एटीडीडीबी में। एटीडी में डिपेंडेंट चिल्ड्रन लिखा है, एटीडीडी में डिपेंडेंट रिलेटिव लिखा है, डीडीबी में भी डिपेंडेंट रिलेटिव लिखा है। तो डिपेंडेंट वर्ड है ना वो सिर्फ एटीडी की सीरीज में यूज हुआ है, बाकी कहीं पे भी आपका डिपेंडेंट वर्ड है वो यूज नहीं हुआ। चलिए नेक्स्ट सेक्शन आती है एटीयू। एटीयू क्या बोलती है कि अगर कोई पर्सन हैंडीकैप्ड है अगर कोई रेजिडेंट इंडिविजुअल है और वो हैंडीकैप्ड है, इसमें कुछ भी नहीं करना। If any person is handicapped he can claim directly deduction 75,000 और one lakh twenty five thousand depends on the disability. अगर नॉर्मल डिसेबिलिटी है 75,000 का फ्लैट डिडक्शन है, सीवियर डिसेबिलिटी है 1,25,000 का फ्लैट डिडक्शन है। इसमें कुछ नहीं करना। If any person is a handicapped that person can claim the deduction 75,000 और 1,25,000। चलिए नेक्स्ट सेक्शन आती है एटीई। ई का मतलब होता है एजुकेशन। अगर आपने कोई एजुकेशनल लोन लिया है, एजुकेशन लोन लिया है हायर एजुकेशन के लिए, हायर एजुकेशन का मतलब होता है कोई भी ऐसा कोर्स कर रहे हो जो 12वीं के बाद है, कोई भी ऐसा कोर्स जो ट्वेल्थ के बाद है और इंडिया में या इंडिया के बाहर कहीं पे भी आप ऐसा कोर्स कर रहे हो और आप एजुकेशनल लोन लेते हो तो आपको जो इंटरेस्ट पे करोगे उसका डिडक्शन मिलेगा। असेसी कौन होना चाहिए? यहां पे सिर्फ इंडिविजुअल को डिडक्शन मिलेगा और इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको 8 इयर्स तक मिलेगा जब से आप इंटरेस्ट पे करना चालू करोगे। तो जब से आप इंटरेस्ट पे करना चालू करोगे 8 इयर्स तक आपको 100% डिडक्शन इंटरेस्ट पे मिल जाएगा। लेकिन एजुकेशन किसका होना चाहिए? एजुकेशन या तो खुद का होना चाहिए या स्पाउस का होना चाहिए या चिल्ड्रन का होना चाहिए या किसी भी स्टूडेंट का जिसके लिए आप लीगल गार्डियन हो। तो एजुकेशन किसका होना चाहिए? या तो खुद का होना चाहिए या फिर स्पाउस का होना चाहिए या चिल्ड्रन का होना चाहिए या किसी भी ऐसे स्टूडेंट का होना चाहिए जिसके लिए आप क्या हो, लीगल गार्डियन हो। चलिए next section eighty double E. Eighty double E है, that is not more relevant for the examination purpose, but ये सेक्शन क्या बोलती है? डिडक्शन मिलेगा सिर्फ इंडिविजुअल को। अगर आपने कोई हाउसिंग लोन लिया था और वो हाउसिंग लोन का जो इंटरेस्ट है उस इंटरेस्ट का 50,000 तक यहां पे डिडक्शन ले सकते हो एटी डबल ई में, अगर आप चार कंडीशन सेटिस्फाइड करते हो। देखो आपने हाउसिंग लोन लिया और हाउसिंग लोन का इंटरेस्ट, आप बोलोगे सर इंटरेस्ट का डिडक्शन हाउसिंग लोन पे तो पहले तो 24 हाउस प्रॉपर्टी में मिलता है, वहां तो मिलेगा लेकिन आपका वहां पे भी पूरा नहीं होता है। जैसे for an example your interest is two lakh sixty thousand, in case of the self occupied property 2 lakh का डिडक्शन आप ऑलरेडी ले चुके हो हाउस प्रॉपर्टी में, तो रिमेनिंग आप 50,000 तक का डिडक्शन इस सेक्शन में ले सकते हो अगर चार कंडीशन सेटिस्फाइड होती है। पहली कंडीशन, लोन आपको बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लेना है रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी एक्वायर करने के लिए। सेकेंड कंडीशन यह है कि हाउस हाउस प्रॉपर्टी जो आपने परचेज किया था वो उसका कॉस्ट 50 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। थर्ड कंडीशन, आपने जो लोन है वो लोन आपका 35 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। एंड फोर्थ कंडीशन, आपका जो लोन सैंक्शन हुआ था वो प्रीवियस ईयर 16-17 में हुआ था, मींस फ्रॉम 1 अप्रैल 2016 से लेके 31 मार्च 2017 के बीच में आपका लोन सैंक्शन हुआ था। एंड लास्ट कंडीशन यह है कि एसएससी के पास एक भी हाउस प्रॉपर्टी नहीं है, एक भी हाउस प्रॉपर्टी नहीं है जिस दिन लोन सैंक्शन हुआ था। अगर ये पांच कंडीशन अगर आप सेटिस्फाइड कर लेते हो तो आप 50,000 तक का इंटरेस्ट का डिडक्शन एटी डबल ई में ले सकते हो। तो देखिए एटी डबल ई क्या बोलता है, पहली चीज तो ये डिडक्शन सिर्फ इंडिविजुअल को मिलेगा, मैक्सिमम डिडक्शन यहां पे 50,000 का मिलेगा। अब एक चीज समझना, यहां पे कंडीशन क्या है, लोन बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी के लिए लेना है।
दूसरा कंडीशन क्या है, हाउस प्रॉपर्टी की कॉस्ट है वो 50 लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, लोन 35 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। हाउस प्रॉपर्टी के लिए जो लोन ले रहे हो उसका सैंक्शन है वो 16-17 प्रीवियस ईयर में होना चाहिए। एंड गाइस जिस दिन लोन सैंक्शन हुआ उस दिन ये आपका, आपके पास एक भी घर नहीं होना चाहिए, this is your first house. तो उस पर्टिकुलर केस में आप हर साल फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड का डिडक्शन यहां पे ले सकते हैं अगर आप इंटरेस्ट उस साल में पे कर रहे हैं तो। चलिए उसके बाद एक सेक्शन आती है एटीईए, ये सेक्शन को याद रखना है। ये सेक्शन बोलती है कि अगर आपने रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी एक्वायर की एंड उसके लिए अगर आपने कोई लोन लिया तो लोन का इंटरेस्ट का डिडक्शन यहां पे आप वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक ले सकते हैं। ऑब्वियसली 2 लाख का आप हाउस प्रॉपर्टी में लेंगे सेल्फ ऑक्यूपाइड। देखो अगर मान लो डीएलओपी है या एलओपी है तो, तो पूरा इंटरेस्ट हाउस प्रॉपर्टी में ही अलाउ हो जाता है। अगर एलओपी डीएलओपी है तो पूरा इंटरेस्ट हाउस प्रॉपर्टी में ही अलाउ हो जाता है। एसओपी के केस में 2 लाख वहां पे होगा, बाकी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक आप यहां पे डिडक्शन ले सकते हैं अगर आप ये पांच कंडीशन सेटिस्फाइड करते हैं। चार पांच कंडीशन है। पहली कंडीशन यह है लोन आपको बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लेना है। सेकंड कंडीशन यह है कि जो आपने घर एक्वायर किया उसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 45 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। जो घर आपने एक्वायर किया उसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 45 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। आपका लोन जो प्रीवियस ईयर 1920 से लेके और 21-22 के बीच में सैंक्शन होना चाहिए, मींस 1 अप्रैल 2019 से लेके 31 मार्च 2022 के बीच में आपका लोन सैंक्शन होना चाहिए। तो आपका 3 इयर्स हो गया 19 टू 20, 21, 22। सो इन 3 इयर्स में जो आपका लोन है वो सैंक्शन होना चाहिए। एंड गाइस जिस दिन लोन सैंक्शन हुआ उसके पास आपके और कोई प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए, और कोई प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए। This is the first property. अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाइड करते हो तो आपको डिडक्शन यहां पे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मिल जाएगा। तो देखिए एटीईए क्या बोल रहा है करके, एटीईए क्या बोलता है कि पहली चीज ये सिर्फ इंडिविजुअल को मिलेगा, आपको वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का इंटरेस्ट का डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन कंडीशन क्या है, लोन आपको बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी के लिए लेना है। दूसरी कंडीशन, आपका एसडीवी ऑफ प्रॉपर्टी 45 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। 1920 से लेके और 21-22 में आपका लोन सैंक्शन होना चाहिए और जिस दिन सैंक्शन हुआ उस दिन आपके पास और कोई घर नहीं होना चाहिए। अगर ये ऑल कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तो आप वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक इंटरेस्ट का डिडक्शन एटीईए में ले सकते हो। नेक्स्ट सेक्शन एटीईबी आती है। ये सेक्शन क्या बोलती है, deduction in respect of the interest on the electric vehicle. अगर आप ईवी लोन लेते हो, देखो आज ईवी का जमाना है, तो ईवी के लिए अगर आप इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल से रिलेटेड कोई लोन लेते हो और इंडिविजुअल असेसी है तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का इंटरेस्ट का डिडक्शन यहां पे मिल जाएगा। अब एक बात बताओ, जो लोग बिजनेस वाले होते हैं और बिजनेस के लिए अगर मान लो व्हीकल यूज हो रहे हैं तो, तो वो ऐसे भी पीजीबीपी के में ले लेंगे। ये बाकी वाले जो लोग हैं जो बेचारे सैलरी एम्प्लॉय वगैरह होते हैं, तो उन्होंने अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा और वो लोन लेके खरीदा तो इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो इंटरेस्ट रहेगा, इस इंटरेस्ट का डिडक्शन यहां पे आपको वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक मिल जाएगा। लेकिन कुछ कंडीशन है। पहली कंडीशन यह है कि जो लोन है वो किसी बैंक से लेना है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लेना है, इंक्लूडिंग द एनबीएफसी। यहां पे एनबीएफसी से लिया तो भी चलेगा। यहां स्पेसिफिकली बोला है कि आप बैंक से लेते हो, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लेते हो, इंक्लूडिंग द एनबीएफसी, आपने एनबीएफसी से लिया तो भी चलेगा। दूसरी कंडीशन, जो लोन सैंक्शन होना चाहिए वो 1/4/2019 से लेकर 31 मार्च 2023 के बीच में सैंक्शन होना चाहिए। मींस ये 4 साल में लोन सैंक्शन होना चाहिए, 1920, उसके बाद 2021, 21, 22, 22, 23, ये चार साल में आपका लोन सैंक्शन होना चाहिए। एंड गाइस डिडक्शन आप इंटरेस्ट का सिर्फ यहीं पे ले सकते हो। अगर और डिडक्शन ऑलरेडी कहीं ले चुके हो जैसे पीजीपीपी वगैरह में, तो फिर इंटरेस्ट का यहां पे आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन आती है एटीजी। जी का मतलब होता है डोनेशन। जी थोड़ी रेस्पेक्ट देनी चाहिए, डोनेशन। अब एक बात समझना, एटीजी वाली सेक्शन क्या बोलती है कि आप अगर डोनेशन देते हो तो आपको डिडक्शन मिलेगा। पहली चीज तो ये सेक्शन है वो ऑल एसएससी पे है, इंडिविजुअल एचयूएफ कंपनी पार्टनरशिप हम सबके लिए है। अब एक बात समझना, इसमें दो कैटेगरी होती है, एक तो होती है तुम्हारी अनलिमिटेड कैटेगरी और एक होती है तुम्हारी लिमिटेड कैटेगरी। अनलिमिटेड कैटेगरी का मतलब होता है कि आपकी जितनी मर्जी है उतना डोनेशन दो। अगर आपने पांच करोड़ का डोनेशन दिया और हंड्रेड परसेंट में आता है तो पूरे पांच करोड़ का डिडक्शन मिलेगा। If you donated one crore and if it is covered in the hundred percent, पूरे वन करोड़ का डिडक्शन मिलेगा। If it is covered in the like fifty percent वाले में आ रहा है, मान लो अनलिमिटेड कैटेगरी बट फिफ्टी परसेंट वाले में आ रहा है, तो जितना आप डोनेट करोगे उसका फिफ्टी परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा। जैसे टू करोड़ का डोनेशन दिया तो वन करोड़ का डिडक्शन मिल जाएगा। अब अपन बात करते हैं अनलिमिटेड कैटेगरी कौन कौन सी है। तो देखिए अनलिमिटेड में मतलब डोनेशन पे कोई लिमिट ही नहीं है। अनलिमिटेड कैटेगरी में गाइस यहां पे अगर मैं अनलिमिटेड कैटेगरी में हंड्रेड परसेंट की बात करूं तो देखिए नेशनल डिफेंस फंड को डोनेशन करते हैं, prime minister national relief fund में डोनेशन करते हैं, prime minister Armenia earthquake fund में पैसा डालते हैं, सीएम रिलीफ फंड, सीएम कोई भी हो सकता है, गुजरात सीएम, दिल्ली सीएम, कोई भी सीएम करके, ठीक है, बिहार सीएम, या फिर एलजी रिलीफ फंड करके जो लेफ्टिनेंट गवर्नर रिलीफ फंड है उसमें पैसा डालते हैं, जिला साक्षरता समिति में, नेशनल स्पोर्ट्स फंड में, नेशनल चिल्ड्रन फंड में, नेशनल कल्चरल फंड में, स्वच्छ भारत कोष में, क्लीन गंगा फंड में, national fund for control of drug abuse, या फिर आपका पीएम केयर फंड में, पीएम केयर फंड में, या फिर कोई आर्मी से रिलेटेड फंड है उसमें अगर आप पैसा डालते हैं ना तो आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा और अनलिमिटेड। अनलिमिटेड मींस कितना भी डोनेशन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कितना भी डोनेशन कर सकते हैं, अनलिमिटेड कैटेगरी में आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अब इसको कैसे याद रखेंगे आपको मैं बताऊं, बड़ा सिंपल है, ध्यान रखना। एंड यहां पे एक सेकंड रुकना। देखिए अनलिमिटेड हंड्रेड परसेंट, उसके बाद अनलिमिटेड आपका फिफ्टी परसेंट जो है उसमें एक ही बचा है। पहले यहां पे इंदिरा गांधी, राजीव गांधी हुआ करते थे, वो सब हटा दिए मोदी जी ने, बोला भागो करके, ठीक है, उनको हटा दिया। तो यहां पे पीएम ड्रॉट रिलीफ फंड है उसमें फिफ्टी परसेंट डिडक्शन मिलेगा अनलिमिटेड। अब एक चीज समझना, इधर देखना सब लोग, आप इसको ऐसे याद रखो कि देखो जहां जहां पे नेशनल आता है, जहां जहां पे पीएम आता है, जहां जहां पे सीएम आता है, क्लीन गंगा फंड आता है, जिला साक्षरता समिति आता है करके, ठीक है, या national fund for drug abuse या आर्मी वाले फंड आते हैं, hundred percent unlimited. And guys एक ही है सिर्फ prime minister drought relief fund, drought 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 का मतलब सूखा पड़ गया। अगर एक बात बताओ, कोई पीएम बना और पीएम पड़ा और सूखा पड़ गया तो फिफ्टी परसेंट डिडक्शन देने का, कितना, फिफ्टी परसेंट। तो देखिए मैं बताऊं, prime minister drought relief fund है उसमें फिफ्टी परसेंट अनलिमिटेड, बाकी कहीं पे भी पीएम आता है, कहीं पे भी सीएम आता है, कहीं पे भी एलजी आता है, कहीं पे भी नेशनल आता है, जिला साक्षरता समिति आता है, स्वच्छ भारत कोष आता है, या फिर national fund for control drug abuse आता है, या आर्मी से रिलेटेड कोई भी फंड आता है, हंड्रेड परसेंट डिडक्शन देने का।
तो देखिए मैंने क्या बोला, जहां जहां पीएम आता है, जहां जहां नेशनल आता है, जहां जहां सीएम आता है, स्वच्छ भारत कोष, क्लीन गंगा फंड, जिला साक्षरता समिति एंड गाइस आर्मी से रिलेटेड फंड है, यहां पे आपको 100% अनलिमिटेड डिडक्शन मिलेगा। एंड एक ही बचा है 50% में, कौन सा? Prime minister drought relief fund है, उसमें 50% अनलिमिटेड डिडक्शन मिलेगा। मींस आपने 5 करोड़ का डोनेशन दिया तो आपको 2.5 करोड़ का डिडक्शन मिल जाएगा। अब एक कैटेगरी आती है जिसको बोला जाता है limited category. Limited category means यहां पे डोनेशन पे कुछ लिमिट्स है। लिमिटेड कैटेगरी का मतलब होता है कि यहां पे डोनेशन पे कुछ लिमिट्स है। अब लिमिट्स क्या है वो अपन देखेंगे करके, ठीक है। तो देखो लिमिटेड कैटेगरी में दो चीजें हैं, एक तो आपको याद रखना फो, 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 एक तो याद रखना है फो, और दूसरा आपको याद रखना है H T C mobile, S T C mobile. दो चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। एक तो याद रखना है फो और एक रखना है एसटीसी मोबाइल। फो का मतलब होता है, एफ का मतलब आपने फैमिली प्लानिंग के लिए अगर गवर्नमेंट को या लोकल अथॉरिटी को या अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन को डोनेशन दिया, तो देखो आप गवर्नमेंट को, लोकल अथॉरिटी को, अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन को प्रमोशन ऑफ फैमिली प्लानिंग के लिए डोनेशन देते हैं तो वो 100% डिडक्शन मिलेगा, बट वो लिमिटेड कैटेगरी में आएगा। एंड ओ का मतलब होता है कि अगर किसी कंपनी ने, यहां पे सिर्फ कंपनी के लिए है, कंपनी ने ओलंपिक एसोसिएशन या एनी अदर इंस्टीट्यूशन को for the development of infrastructure for sports in India, तो ओ का मतलब ऐसा ओलंपिक याद रख लो, या ओलंपिक एसोसिएशन या एनी अदर इंस्टीट्यूशन को इंडिया में अगर स्पोर्ट्स डेवलपमेंट के लिए डोनेशन दिया तो गाइज ये दोनों आपके 100% लिमिटेड कैटेगरी में आएंगे। 100% लिमिटेड में क्या, फो, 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 एफ का मतलब होता है कि फैमिली प्लानिंग के लिए दिया और ओ का मतलब ओलंपिक एसोसिएशन या किसी और को कंपनी ने दिया, एंड गाइज वो इंडिया में स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर के इंक्रीमेंट के लिए दिया है। अब एक आता है एचटीसी मोबाइल। एचटीसी मोबाइल देखो, एचटीसी का मोबाइल होता है उसकी वैल्यू 50% हो जाती है, तो 50% लिमिटेड। अब एच में आएगा अगर आपने डोनेशन दिया हाउसिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी को, या आपने डोनेशन दिया है रिनोवेशन या repair of is any temple, T का मतलब टेम्पल, गुरुद्वारा, मॉस्क, चर्च, जो रिलीजियस प्लेस होते हैं उसके रिपेयर रिनोवेशन के लिए डोनेशन दिया। सी का मतलब होता है यहाँ पे चैरिटेबल, पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं, जो एनजीओ होते हैं उसको डोनेशन दिया। एंड यहाँ पे एम का मतलब होता है माइनॉरिटी कम्युनिटी के प्रमोशन के लिए आपने अगर डोनेशन दिया तो यहाँ पे आपको 50% लिमिटेड कैटेगरी में डिडक्शन मिलेगा। अब एक बात समझना, लिमिटेड कैटेगरी का मतलब क्या होता है, ध्यान देना। लिमिटेड कैटेगरी मींस गाइस कि जो भी आपका फो एंड एसटीसी मोबाइल है वो लिमिटेड कैटेगरी में है, तो जितना आपने फो एंड एसटीसी मोबाइल को डोनेशन दिया that should not be more than 10% of adjusted total income. Means आप एक काम करिए कि यहां पे जो आपने टोटल डोनेशन दिया है and 10% of adjusted total income whichever is lower है उसको कंटिन्यू करिए। अब आप बोलेंगे ये 10% of adjusted total income, but adjusted total income किसको बोले? तो एडजस्टेड टोटल इनकम के लिए आप एक काम करिए, पहले आप एक काम करिए ग्रॉस टोटल इनकम ले लीजिए।
But gross total income में से आप जितनी भी स्पेशल रेट्स वाली इनकम है उसको हटा दीजिए। L T C G, S T C G triple one A, L T C G one one two A, winning का इनकम, उनको सबको हटा दीजिए। तो GTI but other than special rate of income, और माइनस कर दीजिए ऑल डिडक्शन एक्सेप्ट एटीजी। एटीजी के डिडक्शन को छोड़ के बाकी सब आप माइनस कर दीजिए, जो भी बचेगा वो एटीआई बचेगा। तो इस एटीआई का 10% और एक्चुअल डोनेशन आपने जितना दिया which ever is lower है वो आपका एलिजिबल डोनेशन आ जाएगा। That will be your eligible donation. और वो एलिजिबल डोनेशन जो आएगा ना उस पर फिर आपको क्या करना है कि 4 वाले पे 100% दे दो और जो एसटीसी मोबाइल है उस पर आपको 50% दे दो। अब एक और चीज समझना, इस सेक्शन में आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा अगर 2000 से ज्यादा का डोनेशन आपने कैश में किया है। मींस 2000 से ज्यादा का डोनेशन है तो उस पर्टिकुलर केस में क्या करना पड़ेगा, अगर 2000 से ज्यादा का डोनेशन है तो उस पर्टिकुलर केस में आपको चेक वगैरह उसी से करना पड़ेगा, कैश में नहीं करना। ये क्लियरली मना किया है, 2000 से ज्यादा का डोनेशन आपको कैश में नहीं करना। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट सेक्शन आती है एटीजीजी। एटीजीजी क्या होती है कि भैया आप एक बात समझना, आप लोग कहीं पे घर भाड़े पे लेके रहते हैं, तो घर भाड़े पे लेके रहते हैं तो उस पर्टिकुलर केस में अगर एम्प्लॉय होता है तो, तो उसको एचआरए में डिडक्शन मिल जाता है। मतलब अगर कोई एम्प्लॉय है उसको एचआरए में डिडक्शन मिल जाता है, लेकिन अगर एचआरए नहीं मिल रहा तो कोई भी एम्प्लॉय या फिर कोई सेल्फ एम्प्लॉयड है वो एटीजीजी में डिडक्शन ले सकता है अगर वो रेंट पे कर रहा है। यहां पे इस सेक्शन में डिडक्शन सिर्फ इंडिविजुअल को मिलेगा। कितना मिलेगा तो यहां पे 3 में से which ever is lower. पहला है 5000 पर मंथ या साल का 60,000 बोल सकता हूं। दूसरा 25% of adjusted gross total income and third is a rent paid minus adjusted 10% of adjusted, uh, total income या एडजस्टेड ग्रॉस टोटल इनकम। तो देखो मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। ये डिडक्शन सिर्फ इंडिविजुअल को मिलेगा। आप अगर हाउस भाड़े पे लेते हो और उसका रेंट पे करते हो तो डिडक्शन मिलेगा। एलिजिबल डिडक्शन कितना मिलेगा तो देखिए सबसे पहला 5000 पर मंथ या पूरे साल का 60,000, दूसरा 25% ऑफ तुम्हारा adjusted gross total income and तीसरा rent paid minus 10% of the adjusted gross total income, whichever is lower है उतने का डिडक्शन आपको मिल जाएगा। एक और चीज समझना, यहां पे जहां पे आप रेंट पे कर रहे हो ना उस पे आपकी स्पाउस या आप या आपका माइनर चाइल्ड या आपका एचयूएफ जिसके पास कोई भी घर नहीं होना चाहिए, वहां पे वहां पे उसके पास कोई घर नहीं होना चाहिए। अगर वहां पे घर है तो आप उस घर में रहो ना, फिर भाड़े पे क्यों रह रहे हो। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे एडजस्टेड ग्रॉस टोटल इनकम का मतलब होता है ग्रॉस टोटल इनकम लीजिए और उसमें से ऑल डिडक्शन अंडर चैप्टर 6 से लेस कर दीजिए अदर देन एटीजीजी, तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे एडजस्टेड जीटीआई। चलिए उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन आता है एटीजीजीए। एटीजीजीए क्या बोलता है पता है? एटीजीजीए ये बोलता है कि अगर आप scientific research institution, college, university को साइंटिफिक रिसर्च के लिए डोनेशन देते हो, आप बोलोगे ये तो सर हमने पढ़ा था वहां पे पीजीबीपी में, बट देखो जिनका बिजनेस का इनकम है वो तो सेक्शन 35 में डिडक्शन ले लेंगे। वहां पे था ना वो राहुल आईसीयू के research association, institute, college, university वगैरह को आप अगर साइंटिफिक रिसर्च के लिए डोनेशन देते हो तो बिजनेस वाले तो वहां पे ले लेंगे, बट जिसका बिजनेस नहीं है वो क्या करेगा? तो जिसका बिजनेस नहीं है, अगर आपका बिजनेस में इनकम नहीं जाता तो वो असेसी जो है वो एटीजीजीए में डिडक्शन ले सकता है, 100% डिडक्शन मिलेगा। यहां कंडीशन है 2000 से ज्यादा का डोनेशन है तो कैश में नहीं कर सकते, 2000 तक आप कैश में कर सकते हो। उसके बाद ATGGB and GGC, that is donation to electoral trust and political party.
तो अगर आप political party and electoral trust को डोनेशन देते हो तो आपको डिडक्शन यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप political party and electoral trust को डोनेशन देते हो तो आपको डिडक्शन मिलेगा कहाँ पे, एटी जीजीबी जीजीसी में। अगर देखो इंडियन कंपनी ने डोनेशन दिया ना तो इंडियन कंपनी को एटी जीजीबी में डिडक्शन मिलेगा, और any person other than Indian company ने डोनेशन दिया तो एटी जीजीसी में डिडक्शन मिलेगा। डिडक्शन आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, लेकिन इसमें कंडीशन है कि donation should not be made by any mode other than cash. अगर donation should be made by any mode other than cash करके, ठीक है, मींस आपको अदर देन कैश ही डोनेशन देना है, कैश में आपने डोनेशन दिया तो यहां पे आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो एटी जीजीबी जीजीसी क्या है, पॉलिटिकल पार्टी इलेक्टोरल ट्रस्ट को आप डोनेशन देते हो आपको डिडक्शन मिलेगा। इंडियन कंपनी ने दिया तो एटी जीजीबी में, अदर ने दिया तो एटी जीजीसी में हंड्रेड परसेंट डिडक्शन आपको मिल जाएगा। और डोनेशन आपको कैश में नहीं देना, अगर आपने कैश में दिया तो डिडक्शन नहीं मिलेगा। अब अपन बात करते हैं आपके इनकम बेस्ड डिडक्शन की। अब एक बात समझना, सबसे पहले हम इनकम बेस्ड डिडक्शन है वो पढ़ रहे जो पार्ट सी में दे रखे हैं, अंडर चैप्टर सिक्स ए में कुछ पार्ट्स होते हैं ए बी वगैरह, उसमें सी में दे रखा है पार्ट सी में, जिसको बोला जाता है income based deduction in respect of certain income. अब एक चीज समझना, इनकम बेस्ड डिडक्शन अगर आपको चाहिए ना, और इनकम बेस्ड डिडक्शन कौन कौन से होते हैं, पहली चीज तो मैं बता दूं, इनकम बेस्ड डिडक्शन जो सेक्शन एटी आई ए से लेके एटी आर आर बी के बीच में आते हैं। अब आपको मैं बताऊं एटी आई ए से eighty R R B, eighty I A, eighty I B वगैरह वो इंटरमीडिएट में नहीं, सीए फाइनल में आता है करके, ठीक है। अब एक बात समझना, जो eighty double J double A है ना, वो भी देखो eighty double J double A तो क्या होता है कि जब आप न्यू एम्प्लॉय रिक्रूट करते हो, नए एम्प्लॉय को अगर आप जॉब देते हो तो उनको जितना सैलरी पे करोगे उसका थर्टी परसेंट डिडक्शन मिलेगा। ये तो खर्चे का डिडक्शन है, बट इन्होंने क्या किया, जो हमारे लॉ मेकर्स है उन्होंने इसको इनकम बेस्ड डिडक्शन में डाल रखा है। ये बेसिकली होना चाहिए था एक्सपेंडिचर बेस्ड डिडक्शन, बट उन्होंने क्या कर रखा है, इसको इनकम बेस्ड डिडक्शन में डाल रखा है अंडर पार्ट सी करके, तो इसको अपन इनकम बेस के साथ ही पढ़ते हैं। तो चलिए, पहली चीज तो ये कि इनकम बेस्ड डिडक्शन कौन से होते हैं जो एटी आई ए से एटी आर आर बी के बीच में आते हैं। आप लोग इंटरमीडिएट लेवल के लिए इतना याद रखो, इनकम बेस्ड डिडक्शन के लिए आपके लिए कौन होंगे, तीन डिडक्शन होंगे, एक तो eighty double J double A, एक eighty Q Q B and eighty R R B. ये जो तीन डिडक्शन है eighty Q Q B, eighty R R B and eighty double J double A, ये तीन आपके लिए इनकम बेस्ड डिडक्शन है जो पार्ट सी वाले हैं, ठीक है। और एएमटी कैलकुलेशन में इन तीन को वापस से एडबैक करना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए, सबसे पहली चीज यह है कि ये इनकम बेस्ड डिडक्शन आपको चाहिए ना, तो पहली चीज तो आपको अपने रिटर्न में क्लेम करना पड़ेगा। एंड दूसरी चीज, अगर इनकम बेस्ड डिडक्शन चाहिए तो आपको रिटर्न टाइम पे फाइल करना पड़ेगा। जो रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट रहता है वो ड्यू डेट तक आपको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तभी आपको इनकम बेस्ड डिडक्शन मिलेगा। सबसे पहला section eighty double J double A, eighty double J double A का होता है जामत आ। Eighty double J double A क्या बोलोगे, जामत ना आ, आ एम्प्लॉय को बोल रहे हो आ। तो ये सेक्शन बोलती है कि अगर आप नए एम्प्लॉय रिक्रूट करते हो, न्यू एम्प्लॉय रिक्रूट करते हो और आपका बिजनेस है एंड आपकी ऑडिट हो रही है, तो पहली चीज तो आपका बिजनेस है, आपकी ऑडिट हो रही है, ऑडिट हो रही है मींस टर्नओवर आपका वन करोड़ या टेन करोड़ से ज्यादा है।
आपकी टैक्स ऑडिट हो रही है एंड आपका बिजनेस है और आप नए एम्प्लॉय को रिक्रूट कर रहे हो, तो जितना भी एम्प्लॉय को सैलरी पे करोगे, इमोल्यूमेंट्स पे करोगे, उसका 30% आपको डिडक्शन मिलेगा 3 कॉन्जिक्यूटिव ईयर के लिए। मींस एम्प्लॉय को आपने इस साल रिक्रूट किया तो उसको इस साल जो सैलरी पे किया उसका 30%, अगले साल जो सैलरी पे करोगे उसका 30%, अगले साल जो सैलरी पे करोगे उसका 30% आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे आपके न्यू एम्प्लॉय रिक्रूट होने चाहिए। न्यू का मतलब क्या हुआ, तो ध्यान रखना, अगर आपका first year of the business है तो, तो जो जो एम्प्लॉय आप रिक्रूट करोगे वो सब नए हैं। अगर आपका first year of the business है तो जो एम्प्लॉय आप रिक्रूट करोगे वो सब नए हैं। लेकिन अगर मान लो फर्स्ट ईयर नहीं है तो उसमें क्या होगा, ओवरऑल आपका इंक्रीमेंट कितना हुआ एम्प्लॉय में, वो आपके न्यू एम्प्लॉय में माने जाएंगे। ओवरऑल आपका इंक्रीमेंट कितना हुआ, जैसे फॉर एन एग्जांपल स्टार्टिंग में आपके पास में 100 एम्प्लॉय थे, आपने उस साल में 15 एम्प्लॉय को ज्वाइन कराया, लेकिन उसमें से आपके 5 एम्प्लॉय छोड़ के चले गए, तो लास्ट में आपके पास 110 एम्प्लॉय बचे। तो एक बात बताइए, ओवरऑल आपका इंक्रीमेंट कितना हुआ, 10 हुआ, तो 10 आपके न्यू एम्प्लॉय लिए जाएंगे। तो देखो फर्स्ट ईयर ऑफ ऑपरेशन में तो क्या होता है, जितने एम्प्लॉय रिक्रूट करोगे वो सब न्यू है, लेकिन अगर मान लो सबसीक्वेंट ईयर ऑफ आपका जो बिजनेस है तो उस पर्टिकुलर केस में आपको देखना पड़ेगा नेट इंक्रीमेंट कितना हुआ, उनको आपको न्यू एम्प्लॉय मानेंगे। एक और चीज समझना, ये डिडक्शन उन्हीं एम्प्लॉय के लिए ले सकते हो जिनका सैलरी आपको कैश में पे नहीं करना। सैलरी जो है वो आपको कैश में नहीं पे करना, मींस अकाउंट पे चेक, अकाउंट पे डिमांड ड्राफ्ट या any mode of electronic clearing system से ही आपको सैलरी पे करना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे आपको डिडक्शन तभी मिलेगा जब सबसे पहली कंडीशन यह है कि उस एम्प्लॉय का सैलरी 25,000 या उससे कम होना चाहिए। मींस डिडक्शन नहीं मिलेगा अगर उस एम्प्लॉय का सैलरी 25,000 से ज्यादा है तो उस एम्प्लॉय को छोड़ दो। दूसरा, अगर कोई एम्प्लॉय ऐसा है जिसने 240 डेज से कम काम किया है तो उसको छोड़ दो, मींस एम्प्लॉय 240 डेज या उससे ज्यादा काम करना चाहिए। लेकिन इन केस ऑफ द अगर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द अपैरल्स में हो, लेदर में हो या फिर आप फुटवेयर में हो, तो वहां पे 240 डेज की जगह 150 डेज का टाइम देखा जाता है। 150 डेज या उससे ज्यादा काम करना चाहिए, 150 डेज से कम काम किया तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा, वो न्यू एम्प्लॉय नहीं माना जाएगा। तीसरा, वो पार्टिसिपेट करना चाहिए आरपीएफ में, अगर उसने आरपीएफ में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो वो तुम्हारे न्यू एम्प्लॉय में नहीं आएगा। And guys, employee for whom the entire contribution is paid by the government under the employee pension scheme notified in accordance with the provision of the employee PF and miscellaneous provision act. अगर गवर्नमेंट पूरा पेंशन स्कीम में पैसा डालती है तो वो वाला एम्प्लॉय यहां पे नहीं आएगा। तो देखिए, मैं बताया आपका न्यू एम्प्लॉय जो है उसमें कुछ कंडीशन सेटिस्फाइड करनी चाहिए। कौन कौन सी कंडीशन? पहली कंडीशन, उसका सैलरी 25,000 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। दूसरी कंडीशन, वो 240 डेज या उससे ज्यादा के लिए करंट ईयर में जॉब किया हो उसने हमारे यहाँ पे। In case of the manufacturing of the footwear, apparels and leather के केस में 240 जगह 140 डेज, 150 डेज देखा जाएगा। एंड गाइज, उसने आरपीएफ में पार्टिसिपेट किया है एंड उसका जो सैलरी है वो अकाउंट पे चेक, अकाउंट पे demand draft, any mode of electronic clearing system से पे हुआ है, तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा जितना इमोल्यूमेंट पे कर रहे हैं उसका 30%। अब एक और चीज समझना, अगर कोई एम्प्लॉय ऐसा है जिसने करंट ईयर में 240 डेज काम नहीं किया, जैसे फॉर एन एग्जांपल उसने करंट ईयर में जनवरी में ज्वाइन किया तो Jan Feb March only 90 days काम किया, अब उसने अगले साल 240 डेज से ज्यादा काम किया है तो क्या अगले साल से डिडक्शन मिलेगा या नहीं? आंसर is yes. अगर इस साल में उसने 240 डेज या उससे ज्यादा काम नहीं किया है, लेकिन नेक्स्ट ईयर अगर उसने 240 डेज से ज्यादा काम किया तो नेक्स्ट ईयर में माना जाएगा कि वो नेक्स्ट ईयर में रिक्रूट किया है और नेक्स्ट ईयर में आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अब अगर आपको ये डिडक्शन चाहिए तो आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स है उसकी ऑडिट होनी चाहिए करके, ठीक है। And chartered accountant audit report submit करेगा up to the due date of the audit. और ऑडिट का ड्यू डेट क्या होता है? रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से एक महीना पहले। उसके बाद एक सेक्शन आती है eighty Q Q B. Eighty Q Q B, Q Q B का मतलब क्वेश्चन क्वेश्चन बुक, ऐसा याद रखो, Q Q B question question book. तो अगर मान लो आपका बुक का रॉयल्टी है, आपने कोई बुक लिखी है और बुक किस पे लिखी है, या तो लिटरेसी पे लिखी है, आर्टिस्टिक या साइंटिफिक नेचर की बुक है। अगर कोई रेजिडेंट इंडिविजुअल है और उसको रॉयल्टी मिलता है तो रॉयल्टी पहले आप अदर सोर्सेज में टैक्सेबल कर दो, उसके बाद में आपको डिडक्शन कितना लेना है, जो भी आपका एलिजिबल रॉयल्टी रहेगा और 3 lakh rupees whichever is lower है उतने का डिडक्शन मिल जाएगा। तो देखो सबसे पहले कोई रेजिडेंट इंडिविजुअल है, उसने बुक्स लिखी है लिटरेसी आर्टिस्टिक साइंटिफिक नेचर की, उस बुक पे रॉयल्टी मिलती है, पहले आप टैक्सेबल कर दो और डिडक्शन आपको मिलेगा अंडर चैप्टर 6 है under section eighty Q Q B. Deduction कितना मिलेगा, जितना आपका एलिजिबल रॉयल्टी है या 3 lakh whichever is lower. लेकिन एलिजिबल रॉयल्टी का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो बुक्स पे लमसम रॉयल्टी मिलता है तो, तो जितना रॉयल्टी मिला वो एलिजिबल रॉयल्टी है, लेकिन लमसम रॉयल्टी नहीं मिलता आपको, रॉयल्टी जो मिलता है वो मान लो परसेंटेज पे मिलता है कि जितना बुक का वैल्यू का सेल होगा उसका परसेंटेज मिलेगा। तो यहाँ पे एलिजिबल रॉयल्टी में लेते टाइम आप सिर्फ 15% of value of the book sold लोगे। जैसे हो सकता है मैंने कोई आर्टिस्टिक नेचर की बुक लिखी, मैंने किसी पब्लिशर को दी, पब्लिशर मुझे रॉयल्टी दे रहा है 20% of the book value of sold, तो टैक्सेबल तो पूरा 20% होगा, लेकिन डिडक्शन पर्पज के लिए आपको जब रॉयल्टी लोगे एलिजिबल रॉयल्टी, तो वो एलिजिबल रॉयल्टी आपको सिर्फ 15% of the value of the book sold है उतना ही लेना है। चलिए उसके बाद में एक सेक्शन आती है एटीआरआरबी। एटीआरआरबी क्या बोलती है, रॉयल्टी फ्रॉम द पेटेंट। अगर आपने कोई पेटेंट डेवलप किया था और पेटेंट किसी को दे दिया तो पेटेंट पे आपको जो भी मिलेगा रॉयल्टी, वो रॉयल्टी पहले आप टैक्सेबल कर दो एंड उसके बाद उस पर डिडक्शन मिलेगा रेजिडेंट इंडिविजुअल को जितना आपको रॉयल्टी रिसीव्ड हुआ या maximum 3 lakh whichever is lower का डिडक्शन मिल जाएगा। एक और चीज समझना, अगर कोई रॉयल्टी है वो आपको इंडिया के बाहर से मिल रही है, अगर इंडिया के बाहर से मिल रही है तो आपको डिडक्शन तभी अलाउ होगा जब वो पैसा आपने इंडिया में रिपेट्रिएट कर दिया है within 6 month from the end of the previous year. तो प्रीवियस ईयर आपका एंड हो जाता है थर्टी फर्स्ट मार्च को, 6 महीना आपका थर्टीएथ सितंबर, तो थर्टीएथ सितंबर जो है तब तक आपको क्या करना पड़ेगा, उस पैसे को इंडिया में रिपेट्रिएट करना पड़ेगा, तभी डिडक्शन पर्पस के लिए उसको लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। चलिए उसके बाद में कुछ आपके अदर इनकम बेस्ड डिडक्शन और होते हैं जो कि अंडर चैप्टर 6 से पार्ट नंबर सीए में लिखा जाता है। ये अदर इनकम बेस्ड डिडक्शन है। एक तो एटीटीटीए। एटीटीटीए क्या बोलता है, कोई भी इंडिविजुअल एचयूएफ का सेविंग बैंक अकाउंट है, यहां individual HUF resident non resident दोनों कोई भी हो सकता है। इंडिविजुअल एचयूएफ का अगर कोई सेविंग बैंक अकाउंट है कोऑपरेटिव बैंक के साथ, बैंक के साथ या पोस्ट ऑफिस के साथ, तो सेविंग बैंक का इंटरेस्ट है पहले आप अदर सोर्सेज में टैक्सेबल कर दो और उस पर 10,000 तक का डिडक्शन है वो आप एटीटीटीए में ले सकते हो। अब एक चीज समझना, यहां पे एटीटीटीबी डिडक्शन है। एटीटीटीबी क्या बोलती है बताए, कि अगर कोई भी सीनियर सिटीजन है और सीनियर सिटीजन को किसी भी बैंक से, कोऑपरेटिव बैंक या पोस्ट ऑफिस से इंटरेस्ट मिलता है, इंटरेस्ट यहां कोई भी चलेगा, सेविंग वाला, एफडी वाला, आरडी वाला, कोई भी इंटरेस्ट चलेगा। वो इंटरेस्ट पहले आप अदर सोर्सेज में टैक्सेबल कर दो और अदर सोर्सेज में टैक्सेबल करने के बाद आपको एटीटीटीबी में डिडक्शन मिलेगा। डिडक्शन कितना मिलेगा? जितना आपका इंटरेस्ट का अमाउंट है और maximum 50,000 which ever is lower का डिडक्शन मिलेगा। तो जैसे कोई सीनियर सिटीजन है उसको एफडी पे इंटरेस्ट मिला एंड सेविंग बैंक पे भी इंटरेस्ट मिला, टोटल मिला के इंटरेस्ट 70,000 है, तो 70,000 को अदर सोर्सेज में टैक्सेबल करो, फिर 50,000 का डिडक्शन आप एटीटीटीबी में ले लो। अब एक बात समझना, रेजिडेंट सीनियर सिटीजन है, जब एटीटीटीबी में डिडक्शन 50,000 का मिल रहा है तो क्या वो एटीटीटीए में डिडक्शन ले पाएगा? आंसर is no, एटीटीटीए नहीं मिलेगा। जब एटीटीटीबी में आप 50,000 का ले रहे हो तो ऐसा नहीं कर सकते कि 10,000 वहां पे भी ले लो, टोटल 60, नहीं, ऐसा नहीं होगा, मैक्सिमम आपको 50,000 का डिडक्शन मिल जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन आती है ten double A, that is SEZ का डिडक्शन। और ये पहले जो है लास्ट टाइम आईसीएआई ने इस पार्ट को दे रखा था अदर थर्ड टॉपिक में, बट उसको थर्ड टॉपिक को हटा के उन्होंने यहां पे दे रखा है। अब एक बात समझना, टेन डबल ए क्या बोलती है कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन एसईजेड में अगर आप मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस करते हो या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करते हो, मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस करते हो, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करते हो एंड आपको अप्रूवल मिल गया था एसईजेड में काम करने का टिल 31 मार्च 2020 एंड आपने मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस चालू कर दिया है टिल 31 मार्च 2021 तक, तो आपको 15 साल तक डिडक्शन मिलेगा, 15 इयर्स तक डिडक्शन मिलेगा। कितना डिडक्शन मिलेगा? First 5 years of operation में 100% of export profit, second 5 year of operation में आपका 50% of export profit, third 5 year of operation में 50% ऑफ एक्सपोर्ट प्रॉफिट, और जितना आपने एसईजेड रीइन्वेस्टमेंट रिजर्व में पैसा डाला which ever is lower है उतना डिडक्शन मिलेगा। तो देखो फर्स्ट 5 इयर्स में 100% of export profit, second 5 years में 50% of export profit, third 5 year में 50% ऑफ एक्सपोर्ट प्रॉफिट और एसईजेड रीइन्वेस्टमेंट रिजर्व में जितना आपने पैसा डाला which ever is lower है उतने का डिडक्शन आपको मिल जाएगा। अब एक बात समझना, एक्सपोर्ट प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? तो एक्सपोर्ट प्रॉफिट के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले पीजीबीपी का इनकम निकालना है एसईजेड यूनिट का। जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन एसईजेड यूनिट है, एसईजेड यूनिट का पीजीबीपी का इनकम कितना है वो निकालो, multiply by export turnover divide by total turnover. तो क्या बोला देखो, पीजीबीपी का इनकम निकालो एसईजेड यूनिट का, multiply by export turnover divide by total turnover, तो आपको यहां पे मिल जाएगा एक्सपोर्ट प्रॉफिट। अब एक और चीज समझना यहां पे गाइस, ध्यान देना कि जब भी आप यहां पे एक्सपोर्ट टर्नओवर लेते हैं, टोटल टर्नओवर लेते हैं, इस एक्सपोर्ट टर्नओवर टोटल टर्नओवर में कोई भी फ्रेट है, टेलीकम्युनिकेशन चार्जेस है, इंश्योरेंस है या expenses for providing service outside India, ये नहीं लेना है। मींस जब भी आप export turnover as well as total turnover लेते हैं, आपने अगर फ्रेट का खर्चा है या फिर टेलीकम्युनिकेशन चार्जेस है, इंश्योरेंस चार्जेस है, expenses for provide the technical service outside India है, उसको आपको कंसिडर नहीं करना है। मींस उसको एक्सपोर्ट टर्नओवर से भी भगा देना है, हटा देना है, टोटल टर्नओवर से भी हटा देना है।
अब एक और चीज समझना, यहां पे एक्सपोर्ट टर्नओवर में गाइस वही वाला टर्नओवर आएगा जो आपने इंडिया में ला लिया है उतना पैसा, कब तक, within the 6 month from the end of the previous year और टाइम परमिटेड बाय आरबीआई। एक बात समझना, जैसे ही तुम्हारा प्रीवियस ईयर कंप्लीट होता है, उस प्रीवियस ईयर कंप्लीट हुआ उससे 6 महीने के अंदर अंदर जितना टर्नओवर आपने इंडिया में पैसा ला लिया है, पैसा लाया क्या, वैसा वाला पैसा ला लिया है, उतना ही आपके एक्सपोर्ट टर्नओवर में आएगा, बट टोटल टर्नओवर में दोनों आएगा, जितना पैसा आया नहीं आया। जैसे मान लो आपका 100 करोड़ का टोटल टर्नओवर है, उसमें से एक्सपोर्ट टर्नओवर थ्री करोड़, थर्टी करोड़ था, 30 करोड़ में से मान लो आप 25 करोड़ ही इंडिया में रिपेट्रिएट कर पाए within the 6 month from the end of the previous year, तो 25 करोड़ है वो ही तुम्हारे एक्सपोर्ट टर्नओवर में आएगा। अब एक और चीज समझना गाइस, आपको जो एसईजेड रीइन्वेस्टमेंट रिजर्व में जो आप पैसा डालते हो, जैसे ये एसईजेड रीइन्वेस्टमेंट रिजर्व में आपको पैसा डालना पड़ता है लास्ट 5 ईयर में, मींस 11 ईयर से 15 ईयर्स में, वो एसईजेड रीइन्वेस्टमेंट रिजर्व में जो भी आपने पैसा डाला ना, उसको क्या करना पड़ेगा, उस पैसे को निकाल के within the 3 years from the end of the previous year in which reserve was created, मतलब रिजर्व क्रिएट किया था उस ईयर के एंड से 3 साल के अंदर अंदर उस पैसे को निकाल के उससे न्यू प्लांटेड मशीनरी एक्वायर करके पुट टू यूज करना है। मींस 3 इयर्स के अंदर अंदर आपको क्या करना है, जिस ईयर में रिजर्व क्रिएट किया उस ईयर का एंड, और उसके बाद विद इन 3 इयर्स आपको उस पैसे को निकाल के न्यू प्लांटेड मशीनरी खरीदना है और उसको आपको पुट टू यूज करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो चलेगा, नहीं किया तो बेटा वापस से वो टैक्सेबल हो जाएगा। जिस ईयर में आपका जैसे 3 इयर्स में नहीं कर पाए तो फोर्थ ईयर में वापस से वो टैक्सेबल हो जाएगा। चलिए उसके बाद में एक और चीज समझना, ये डिडक्शन टेन डबल ए का है ना, ये भी आपको अंडर चैप्टर 6 में एटीसी एटीडी वगैरह सब लेने के बाद लास्ट में आपको ये डिडक्शन लेना है। अब एक और चीज समझना, ये वाला पॉइंट जो है आप इसको छोड़ सकते हैं कि जब भी आप प्रॉफिट निकालते हो बिजनेस का, तो बिजनेस का प्रॉफिट निकालते टाइम अगर आपको कोई cash compensatory support, duty drawback या सेल ऑफ इंपोर्ट एंटाइटलमेंट लाइसेंस है तो वो वाला इस प्रॉफिट में इंक्लूड नहीं करना, क्योंकि जब एसईजेड यूनिट का प्रॉफिट निकालोगे तो उस प्रॉफिट में cash compensatory support, duty drawback and import entitlement licence के सेल से जो इनकम होती है वो इंक्लूड नहीं करना। ये डिडक्शन आपको चाहिए तो सीए का रिपोर्ट सबमिट करना पड़ेगा, सीए से ऑडिट कराना पड़ेगा। इसमें ये बिजनेस अगर आपको करना है तो इसमें जितनी भी प्लांटेड मशीनरी है वो सब न्यू होनी चाहिए। बट गाइस इसमें दो एक्सेप्शन है, एक तो 20% तक आपकी सेकंड हैंड हो सकती है और दूसरा जो भी इंडिया के बाहर से इंपोर्टेड प्लांटेड मशीनरी है ना वो आपका न्यू ही माना जाएगा for the purpose of this section करके, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना, ये जो डिडक्शन टॉपिक अपन ने पढ़ा, अगर आप डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम में जाते हो, डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम 115 बीएसी, तो 115 बीएसी लेते हो तो आपको दो डिडक्शन नहीं मिलेंगे। एक तो कौन सा नहीं मिलेगा पता है, एक तो अंडर चैप्टर 6A कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा, 80C से लेके 80U तक कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। और एटी सी, एटीसी से लेके एटीयू तक कुछ भी नहीं मिलेगा।
टेन डबल ए भी नहीं मिलेगा। मतलब अपन ने जो एटीसी से पढ़ा था ना, एटीसी से लेके एटीयू तक कुछ भी नहीं मिलेगा। Ten double A S Z वाला भी नहीं मिलेगा, एटी क्यू क्यू बी भी नहीं मिलेगा, एटी आर आर बी भी नहीं मिलेगा, कोई eighty T T N T T B कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन गाइस तीन डिडक्शन मिल जाएंगे। कौन कौन से? एक तो eighty double J double A जा मत आ एम्प्लॉय वाला, एक एटी सी सी डी टू जो एम्प्लॉयर नेशनल पेंशन स्कीम में पैसा डालता है उसका, एंड सी सी एच जो अग्निपथ कॉर्पस फंड में पैसा डालते हैं उसका। तो ये तीन डिडक्शन आपको मिल जाएंगे, इन तीन को छोड़ के आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। अगर आप 115 BAC default taxation regime में जाते हो तो आपको अंडर चैप्टर सिक्स का कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा, एटीसी से यू तक नहीं मिलेगा, टेन डबल ए भी नहीं मिलेगा, लेकिन क्या मिलेगा, तीन डिडक्शन मिल जाएंगे। एक तो eighty double J double A जहां मत आ वाला, eighty C C D two and eighty C C H two है वो आपको मिल जाएगा। अब एक टॉपिक आता है अल्टरनेट मिनिमम टैक्स, या जिसको आप एएमटी बोल सकते हैं। अब एक बात समझना, ये एएमटी कब लगेगा, जब आप 115 बीएसी नहीं फॉलो कर रहे हो। अगर आप 115 बीएसी लेते हो ना तो एएमटी लगेगा ही नहीं, बट अगर आप 115 बीएसी नहीं लेते हो तो आपको एएमटी भी लगेगा। एएमटी क्या होता है, देखो नॉर्मल पहले आप टैक्स निकाल दो नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से, उसके बाद आपको एएमटी निकालना पड़ेगा। एएमटी का मतलब होता है एडजस्टेड टोटल इनकम का आप 18.5% निकालो। ये ऑल एसएससी के लिए है, कंपनी को छोड़ के। तो देखो आपको क्या करना, पहले नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से टैक्स निकालो और फिर आप एएमटी निकालो। एएमटी क्या करने का, एडजस्टेड टोटल इनकम का 18.5% and guys adjusted total income का 18.5% एंड नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से जो टैक्स आएगा which ever is higher आएगा वो आपको गवर्नमेंट को पे करना है। विच एवर is higher आएगा वो आपको गवर्नमेंट को पे करना है। लेकिन आप बोलोगे सर एडजस्टेड टोटल इनकम कैसे निकालते हैं, तो एडजस्टेड टोटल इनकम यहां निकालने के लिए बड़ा सिंपल है। आप एक काम करो, सबसे पहले आपकी जो टोटल इनकम है, नेट टैक्सेबल इनकम है, वो ले लो और उसमें तीन डिडक्शन को वापस एड बैक कर दो। एक तो टेन डबल ए वाला एसईजेड का डिडक्शन लिया है वो एड बैक कर दो। जो आपने 35 एडी में वो 14 बिजनेस, होटल ओयो वाला, होटल टू स्टार और वो हॉस्पिटल वाला, कोल्ड चेन फैसिलिटी, वेयरहाउसिंग वगैरह वो सब, तो वो अगर डिडक्शन लिया तो वापस एड बैक कर दो। एंड अंडर चैप्टर सिक्स से अगर आपने इनकम बेस्ड डिडक्शन लिए है इन द हेडिंग सी वाले, वो तीन deduction eighty double J double A, eighty Q Q B, eighty R R B, इन तीनों को एड बैक कर दो। तो देखो आपको एएमटी निकालने के लिए एडजस्टेड टोटल इनकम निकालना है, क्योंकि एडजस्टेड टोटल इनकम का 18.5% करना है। तो एडजस्टेड टोटल इनकम कैसे निकालना, उसके लिए आप एक काम करो, पहले आप नेट टैक्सेबल इनकम ले लो, टोटल इनकम ले लो आपकी जो नॉर्मल प्रोविजन से आई, उसमें तीन डिडक्शन अगर लिए तो ऐड कर दो। कौन कौन से, एक तो टेन डबल ए एस वाला, एक तुम्हारा थर्टी फाइव एडी वो फोर्टीन बिजनेस वाला, और eighty double J double A, eighty Q Q B, eighty R R B, उसको एड बैक कर दो। अब एक बात समझना, जब आप 35 एडी को यहां डिसअलाउड कर रहे हो, एड बैक कर रहे हो, तो अगर 35 एडी ना होता, ना लिया होता, तो कितना डेप्रिसिएशन अलाउ होता, वो आप लेस कर दो, जो बचेगा वो एडजस्टेड टोटल इनकम। इस एडजस्टेड टोटल इनकम पे आप 18.5% ले लो, that is called your AMT.
अब एक बात समझना, जब आप 18.5% लोगे तो क्या इसमें सरचार्ज भी और ऐड करना है? That depends on adjusted total income. अगर ये एडजस्टेड टोटल इनकम 50 लाख से ज्यादा है, अप टू 1 करोड़ है तो 10% सरचार्ज ऐड करो, 1 करोड़ से 2 करोड़ तक है तो 15%, 2 करोड़ से 5 करोड़ तक है तो 25% और 5 करोड़ से ज्यादा है तो आपको 37% सरचार्ज ऐड करना है। उसमें health and education cess 4% add करना है और उसके बाद लास्ट में कंपेयर करना है कि एएमटी और normal tax whichever is higher है वो पे करना पड़ेगा। अब एक चीज समझना, ये एएमटी का फंडा नहीं लगेगा कब? एक तो अगर एडजस्टेड टोटल इनकम किसी का आता है वो 20 लाख से कम है, मींस 20 लाख या उससे कम है तो आप पे एएमटी नहीं लगेगा। और दूसरा, अगर गाइस आप लोग जो है ध्यान रखना, अगर ये डिडक्शन ही नहीं ले रहे तो आपको एएमटी नहीं लगेगा। तो एएमटी उन्हीं लोगों को लगेगा जो ten double A, thirty five AD या फिर eighty double J double A, eighty Q Q B, eighty R R B के डिडक्शन लेते हो। तो आप ये समझो ना, एएमटी सिर्फ 5 लोगों को लगेगा। टेन डबल ए का डिडक्शन ले रहे हो, थर्टी फाइव एडी का डिडक्शन ले रहे हो, eighty double J double A, eighty Q Q B, eighty R R B, अगर इसके डिडक्शन ले रहे हो तो ही आपको एएमटी लगेगा, अदरवाइज एएमटी नहीं लगेगा। अब एक बात समझना, एक कॉन्सेप्ट आता है एएमटी क्रेडिट। एएमटी क्रेडिट क्या होता है कि अगर मान लो कभी भी आपका एएमटी जो है वो नॉर्मल टैक्स से ज्यादा है, मींस जो नॉर्मल टैक्स आता है उससे एएमटी ज्यादा है, तो जितना एएमटी ज्यादा है ना उतना आपको क्रेडिट मिलेगा, जिसको एएमटी क्रेडिट बोला जाएगा। और वो एएमटी क्रेडिट आप नेक्स्ट 15 असेसमेंट ईयर तक उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। लेकिन एएमटी क्रेडिट को आप यूटिलाइज कब करोगे पता है? जिस ईयर में आपका नॉर्मल इनकम टैक्स ज्यादा है as compare to AMT, normal income tax ज्यादा है एज कंपेयर टू एएमटी, तो जितना डिफरेंस है ना उस डिफरेंस में आप क्या कर सकते हैं, एएमटी क्रेडिट यूटिलाइज कर सकते हैं। तो देखो एएमटी क्रेडिट बनेगा कब? जिस ईयर में एएमटी ज्यादा है नॉर्मल टैक्स से, उस ईयर में एएमटी क्रेडिट बनेगा जितना डिफरेंस है वो। एंड उसको यूटिलाइज कब करेंगे? जिस ईयर में आपका नॉर्मल टैक्स ज्यादा है एएमटी से, तो उस ईयर में आप उसको एएमटी क्रेडिट को यूटिलाइज करेंगे। You got my point और not? Yes. So guys this is the completion of your deduction topic. So guys आपको अच्छा लगा होगा ये, अ, रिवीजन लेक्चर। आप इसको कम से कम 2-4 बार रिवीजन लेक्चर को देखिए, आरटीपी करिए, एएम, अ, आरटीपी करिए, एमटीपी करिए, और जितने क्लास में हमने क्वेश्चन किए हैं उस पर आप ध्यान दीजिए, आप आराम से पास हो जाएंगे। टेंशन मत लो, इस बार रिजल्ट अच्छा रहने वाला है। बट बस लास्ट कुछ डेज है, लगा लो अपना जितना लगा सकते हो, जितनी आप में हिम्मत है, पुट योर 100%, बिकॉज मैं हमेशा बोलता हूँ give your 100%, ICAI will give you 50% and we need only 50% to crack the exam. So बस जल्दी ही पास होने वाले हैं, मेहनत करिए, बाकी सब चीजें जितनी भी डिस्ट्रक्शन लाइफ में चल रही है, इधर उधर की बातें, Social Media, ये वो सब छोड़िए, आपका एक ही फोकस होने वाला है। एग्जाम कभी भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, और बेटा एग्जाम जो है वो टाइम पे ही होने वाले ऐसा लग रहा है, तो जब एग्जाम टाइम पे होने वाले हैं, और देखो पास तो वही होने वाले हैं जो पढ़ने वाले, और रिजल्ट इतना ही रहने वाला है, 20-25% या 10 से लेके 20% के बीच में रिजल्ट रहने वाला है, या 25% भी जा सकता है एक ग्रुप का। तो गाइस जब रिजल्ट इतना ही रहने वाला है तो जो पढ़ेंगे वही पास होने वाले हैं, सिंपल सी बात है। सबकी हालत एक जैसी है, सबको एक्सपेक्टेशन था एग्जाम की डेट बढ़ेगी, बट नहीं बढ़ी तो कोई फर्क नहीं पड़ता, जितना आपने किया है, जितनी हिम्मत है आपने, उतना आप लगा लीजिए करके, ठीक है। चलिए, thanks a lot people, that's enough for today from my side.